आज की इस परिचर्चा में आप सभी का आतिक स्वागत है अधिनंदन है और समान्य रूप से ये एक ऐसा विशय है जिसके बारे में हमारी जानकारियां बहुत कम हैं और विशेश रूप से मुझे ये स्विकार करने में कोई कठिनाई नहीं है कि मेरी वास्तिक जानकारी बहुत कम है हाँ ओपीनियन मेरी बहुत सारी है क्योंकि ये मेरे लिए इमोटिव इशू भी है आइडेंटिटी का इशू भी है एक भार्ती होने के नाते और एक कंसर्ण सिटिजन होने के नाते मेरे लिए चिंदा का विशय भी है कि एक कॉंस्टि भाग इतने सारे भेद ये कैसे होते जा रहे हैं और वो सिमिट क्यों नहीं पा रहा है बार-बार पयास करने पर भी बार-बार उसमें कि संशोधन करने पर भी वो पूरा क्यों नहीं पड़ता तो यह जो भारत और प्राइंगल बन चुका हुआ है इस प्राइंगल ने काश्मीर का विशेश महत्व है और हम सभी जानते हैं हम सभी क्या आप भी जानते हैं मैं भी जानता हूं कि वहां की समस्याइं आज के दिन में कितनी कंप्लेक्स हुई है जिन्हें बर्तमान गॉर्मन ने रिजॉल्ट करने की कोशिश भी की है 11370 को हटा करके उसको तील भागों में बाढ़ करके एक बहुत सोची समझी और बहुत सफल एक सोच का वो प्रतीक है उस पॉलिसी को बनाना लेकिन उसके भीतर उसके पीछे का इतिहास उसके पीछे ये सारा घटना करम किस तरह से बना है जो आज हम स्थितियां देख रहे हैं और स्थितियां भी हम वही देख पा रहे हैं जो मीडिया के तूर हमें पता लगती हैं या सोशल इन डिस्कोर्स में हमें पता लगती हैं हमारी जानकारियां कितनी हैं उसके विशह में हमने आज ये बारशीत करने के लिए आप लोगों से चर्चा करने के लिए हमने तीन वक्ताओं को आमंत्रिक किया है डॉक्टर मेहिश कॉल जे और श्री राजन गांधी जी और सुष्री रानी निरंचन देसाई जी रम्मी दिश्ट निरंचन देसाई जी वो हमारे साथ हैं लगभग दो घंटे चलने वाले इस कारेक्रम में 20-20 मिनट अधिक्तम जो है वो हमारे तीनों मुख्य वक्ता अपनी बात हमारे साथ सांजी करेंगी उसके बाद वक्ताओं के साथ चर्चा करने के लिए जितने की प्रतिभागी है वो अपने प्रश्णी या अपनी टिपणी या जो भी उनको लगता है कि प्रिष्टि कोन यह होने चाहिए थे वो अपना सांजा कर सकते हैं जैसा कि मैंने पहले कहा कि मेरी भी वास्तिक जानकारी इस विशे में बहुत तम है जम्मू इनकश्णीर ब्रेकिंग दा सब्वर्सिब और बहुत डाइनमिक टॉपिक है और यह मेहेश कॉल जी का ही दिया हुआ टॉपिक है उसके लिए उनका मैं धुन्यवाद भी करता लेकिन जब मैं क्योंकि मेरा विशे संस्क्रिट है तो मैं तो इसको संस्क्रिट की दृट्ची से जब देखना हूँ तो मुझे दो पंकिया तुरंत याद आई थी और वो ही मैंने दो पंकियों में आपके सामने ये सारा विचार प्रस्तुत करूँगा और फिर डॉक्टर कि बड़े लोग जिस मार्क पे गए हैं वही मार्क होता है जिस मार्क पे उन्हों ने वो चले हैं उसी का बाकी लोगों को अनुसरेंड करना चाहिए और आप स्लाइड में देख पा रहे हैं ये बड़े-बड़े लोग है इन्होंने नए भारत का निर्मान किया और ऐसा कह जाता है और ऐसा मैंने सुना है कि अजादी भी हुमें दिला दी मालूम नहीं वो अजादी के किस तरह के रूप मेरे सामने आते हैं तो कई बार तो देखे आश्चुछी होता है लेकिन हम मानते हैं क्योंकि आज की किताबों में मुझे ये बताया गया है कि ये लोग महारा है दूसरी तरफ आप पंक्ति एक और देखते हैं चरक संगेता से अंचत्वंतर से में सेज़ा चरक में अलांकि बीच में पंक्ति आज चाहिए लेकिन सोशल साइंस के बारे में मेरी अपनी राय जो है वो कि है महताम प्रज्या पराधार रजा प्रव्र्वित्ति निए बड क्योंकि इसकी सारी समवेधन शीलता और तरलता समाप्त हो जाएगी प्रज्या अपराध जो है वो गुद्धी के अपराध कि आप अपने आपको बहुत बड़े समझते हुए जो अपराध कर जाते हैं आप वास्तिक धरातन को नहीं देख पाते वास्तिक परिस्थिति को देख पाते और केवल अपनी बड़े होने के नाते अपनी सोच के विशे में आप अपनी इच्छाओं की अपेक्षा से जिस तरह का विवहार कर जाते हैं उसके कारण क्या होता है प्रजा में अधरम की प्रविक्ति हो जाती है नाम को तो हमने कॉंस्टिचूशन धरम बना अब यह जो बात है यह बात में क्यों कह रहा हूं अपड़ी महसूस करके यह कह रहा हूं गांधी जोहरलाल नहरू इन लोगों ने जिनकों बहुत आधरमांग भी देते हैं सब पातें ठीक ही है उनकी लेकिन बहुत कुछ ऐसा भी है जिसका दाइतों उन्हें वेहन करना हो वो हिंसा का दाइतों उन्हें वेहन करना होगा उससे वो बच नहीं सकते लेकिन इस सारे बीच में क्योंकि आज हमारा फोकस कश्मीर के उपर है तो इस कश्मीर के बीच में जो आप यह स्लाइड में देख रहे हैं चारों चित्रों मुझे लगता है कि यहां से हमें आरम कर करूँगा कि गंधी की नान-वाइलेंस क्या काम करेगी आज के युग में और हरी सिंग राजा हरी सिंग अपनी तरफ से ओफर भी की कि वैले के लिए लेकिन गंधी नेहरू के अपनी जो इच्छाएं थी नेहरू ती थी अपनी जो सोच थी उस ने किस तरह का उसके साथ कर दिया किस तरह के उसको प्रस्तुति करन कर दिया और फिर शेक अफदूला और ये पडेल और मिलाकर कि आज जो उस कश्मीर की स्थिति बनी हुई है तीन सुर सतर से पहले के और तीन सुर सतर के बाद कि उस सभी से आप परीचे करें और रोज मर्ण उसमें आप पढ़ दी कि इन चीजों के साथ इससे फूर्व कि मैं बक्ताओं का आप से परीचे कराऊं एक कि इपनी और भी मैं आप लोगों के साथ शेयर करना चाहूंगा कि कई तरह के नरेटिव्स यहां पर उपलग हैं कश्मीर को लेकर के जमु कश्मीर को लेकर के रिलिजियस नरेटिव भी आ अधार रहा है लेकिन आज भारती समस्क्राइब की बात करना कितना कठिन है तो चीज मैंने अपनी तीन विजिट्स में वहां मैसूस देती है फिर कॉंस्टिचूशनल राइट्स का निरेटिव है मीडिया का निरेटिव सेकुलर हुमन राइट्स यह सारे निरेटिव से आ करने के लिए बैठते हैं तो वहां पर नहीं वहां पर तथ्य चाहिए वहां पर एक दृष्टिकों की व्यापक्ता भी चाहिए अच्छा मौसम मैडम प्लीज आप थोड़ा सा अन्म्योट करेंगे फिर मुझे करना पड़ेगा मेरे लिए प्लीज तो इस निरेटिव को ध को ध्यान में रखते हुए हम आज की बात को समझने का प्रयास करेंगे और जैसा कि मैंने पहले ही स्विकार किया है कि बहुत जानकारी नहीं है इस विशे में मेरी भी उपीनियम जरूर है लेकिन जानकारी हम सुम्ठी कम है तो वह हम तीन लोगों से हम आज के तीन मुख्य सब्सक्राइब करेंगे तो उनका रहा हूं कर रहे हैं और इंट्रेस्टिंग लिए उन्हों ने जो अपने शुरुवाद की नियो देली में और श्री अर्वेंद और काश्मी शेविजंतू पर इस वक्त काम कर रहे हैं और इंट्रेस्टिंग लिए उन्हों ने जो अपने शुरुवाद की ही है वो में व्लासटी और पींटी यह और फिर उसके बाद उन्होंने प्रोपना कारी किया है वह तरिकल पॉट लैंस के उपर जम्मू एंकश्वी में उसके उपर उन्होंने काम किया है मुझे इनको करना पड़ेगा जो भी हमारे प्रदी ठाकी है में यह कठिनाई हो जाती है कि एक ही साथ आप जब अकेले ही सारी काम करते मैडम सरिता जी प्लीज अब आप अन्म्यूट मत करिएगा बच्चों को पढ़ाएं जरूर लेकिन प्लीज अन्म्यूट मत करिएगा और इसके साथ ही वो कंसल्टेंट है जम्मू एंड कस्टमीर इंस्टिटूट अफ मैनेग्मेंट पब्लिक अट्मिंस्टेशन डूर डिवल्प्मेंट और इसके इलाबा भी वो कितने जागरूख विचारक हैं इस बात का उनके वक्तव इसे आप लोगों को परिचय मिलेगा कि डॉक्टर मेहेश कॉल जी का मैं स्वागत करता हूं हमारे जो दूसरे बक्ता है श्री राजन गांधी जी जो भी इलेक्ट्रोनिक्स और कम्मुनिकेशन जिन्होंने श्री नगर से किया है इंजिनिरिंग कॉलेग से और उन्होंने बहुत कुछ देखा है अपने यथार् परिस्टित्यों को देखा है कि किस तरह से वहां इसलामिक टेररिजम जो है किस तरह से पहला किस तरह से जो वहां से कश्मीरी बंडित है वो निकाले गए और फिर उन्होंने बहुत सारे भारत के उन्होंने यात्रा भी की है और बहुत सारा उन्होंने का देखा सूचा में अलगलग कॉलंब्स लिखते हैं जम्मू और कश्मीर को लेकर के और उसकी जो स्टेजिक और पॉलिटिकल और सोशल इशूस है उनको भूब उसमें कवर करते हैं श्री राजन गांदिल जी का मैं स्वागत करता हूं सर बहुत-बहुत स्वागत है आपका और आपको सुनने की उत्सुक्ता मेरे में बहुत अधिक है और मैं समय का हूं कि प्रतिभागी थी आपको सुनना चाहिए हैं साथ-बहुत-बहुत ही रुचिकर उनका प्रोफाइल अगर आप देखें आप पढ़ भी सकते हैं कि MBA Honors in Theology इसकी विशे में कोई कोर्स चल रहा है लेकिन में उन्होंने Anthropology और Sociology में और रिलीजियन की स्कॉले लंडन से किया है और फिर वो एक्टिवली इंवाल्ड रही है रिसर्च और अनलसिस में नौर्थीस रीजन के भारत के नौर्थीस रीजन में और उन्होंका जो फोकस एडिया रहा है इं नौर्थीस पॉलिसी इंस्टिटूट और साथ ही साथ वो इस वक्त रिसर्च अड्वाइजर है इंडिया फांडेशन की विस्टिंग फैलों भी है नौर्थीस सेंटर की इंडिया फांडेशन की और उनकी पुस्तक जल्द ही मुझे लगता है आ गई हो तो मुझे मालम नह देखने के दिलेगे मैं आपका भी बहुत-बहुत स्वागत है अभी नंदन है और आपकी बात सुनने के लिए हम सभी बहुत सुख हैं क्योंकि इतना विविट सब प्रोफाइल है यही अपने आप में मुझे बड़ा आपके प्रती रुचिकर बनाता है कि इतनी विविद स्लाइड आप लोगों के साथ शेयर करना चाहूंगा कुछ प्रश्ट उठाते हुए वस्तुत है यह जो टॉपिक है यह उस तक एक ग्रंथ प्रकाशित हुआ था जौक्टर मेहेशवाल जी की तरफ से उनने एड़ेट किया था और इसमें कई प्रोमिनेट जो पर्सनलिट इसके पढ़ें हैं जो मेरे साथ डॉक्साब में शेयर किये थे और टॉपिक भी आप देख सकते हैं कि उमीद का ये टॉपिक है यथार्थ कैसा भी हो लेकिन उसमें सही उमीद की किरण क्या है उसको रुन्धा में प्रक्षिंगे कुछ कोस्चन्स जो मैं शेयर कर रहा हू जिससे कि एक भूमी का डॉक्र में हेश्ची के लिए भी बन जाएगी और सर ये कुछ आपके ही प्रश्न है मेरे इसमें कोई कोई नहीं है इस इंडिया पढ़े सठीक से प्रश्न है ताकि ये जितने शोता है प्रतिभागी है ये भी रिस्पॉंड कर सके हैं जब हम तो इस बात का ध्यान रख्येगा वाके मेरे दिल को ये चूते हैं और मुझे तुपलीश भी देते हैं इस तरह के प्रश्न और जब मैं वहां देखता हूं कि तरंगे कि सम्मान में कोई उठके भी खड़ाने ही होता और पर्टिकुलर्ली कश्मीर उनिवस्टी में कि टिग्रियां दी जा रहे हैं और वहां जन्गन भी हो रहा तो भी जन्गन मन भी हो रहा है और उसके पुट्ड़ा नहीं हो रहा है तो इक तरह हमारे इस चूते ही इस प्रश्न का उत्र देने से is there some tactic understanding to accommodate the Muslims of nationalism at the cost of territorial integrity and sovereignty of a nation that swears in the public life by the principle of secularism. मैं बाकी दो अंतिम चोड़ रहा हूं हूं, समय नहीं में लेना चाहता है, आप लोग पढ़ सकते हैं इस सारे चीज़ दो, लेकिन इस सवाल हैं, चो बड़े ही चुबने वाले सवाल हैं, लेकिन उत्तर हमें नहीं मिलती और उत्तर क्या बात भी करने को नहीं मिलती और बात अगर करने लगते हैं तो बहस में चले जाते हैं, क्योंकि मीडिया बहस में ज़्यादा विश्वास करते हैं, वो संभात में विश्वास करते हैं, और मैं उमीद करता हूँ, आज हमें लगभग अगले जो कौने दो घंटे हैं, उनमें संबाद का मौता मिलेगा, हम देखेंगे कि किस तरह से इन सारे विश्यों को हमें देखना है, समझना है, और उसके बाद आप लोगों अपनी अपनी उपीनिन देने के लिए संवेधानि की छिनि दृष्टी से आप लोगों का मैं स्वागत करूगा, कि आप अपक्रतिक विश्यों है, यह स्वागत कर एए संस्क्र conquered MmHak. कि वो इस सारे का प्रारूप हमारे सामने रखें और इसके बार नमस्कार नमस्कार आश्टो जी और सारे मेरी आवाज आ रही है सर नमस्कार सारे अपने प्रतिबाग्यों को और मेरे सेह वक्ता श्री राजन गांदी जी और जो बाकी सारे शिक्षाव्यत यहां जूड़े है इस समय जब देश एक ऐसे हालात से जूज रहा है जो हम सारे देख रहे हैं कि किस तरह का वातावर्न बना हुआ है मिष्ली पार है जो मैंने बात की थी तो जब इस कुस्तप को हमने इसक शुरू काम करना किया था तो उस समय भी हमारे मन में कुछ प्रेशने थे जो आपने मेरा काम आसान कर द Já अपने प्रेशने बिलकुल स्लाइड पर रखे हैं इनी प्रेशनों के उत्तर डूंडते डू प्रति काफी सजग भी हैं और आज की डेट में बड़े लोगों ने काम भी किया है, हतोत साहित होने की जरूरत नहीं है, तभी हम यह प्रश्ण पूछ रहे हैं, अगर यह काम नहीं हुआ होता, तो यह प्रश्ण नहीं पूछते हैं, और आज तो जी आपने बिल्कुल आरम म नहीं नहीं पूछते हैं, लोगों ने आज तक यहीं कहा कि अहिंसा परमोद्रम बारतिय शास्र संबत, लेकिन आदा कहा, आदा सत्य, पूरा सत्य क्या है, पूरा सत्य है, अहिंसा परमोद्रम, दर्म हिंसा तथे वचा, धर्म हिंसा तथे वचा, यानि non-violence is the highest तो यह आदे सत्य के आदार पर जब आप स्टेट का निर्मान करते हैं, तो वो सब्वर्सिव स्टेट बनता है, जिसको मैं कहूंगा विगटनकारी स्टेट बनता है, और वो स्टेट अपने नेशन को खाने की प्रक्रिया शुरू करता है, उसका तंत्र चारों से, जैसे आप ने कहा कि बड़े नेरेटिव है, कोई मेडिया का नेरेटिव है, कोई हुमन राइट्स का नेरेटिव है, कोई हमारे पास राजनेतिक नेरेटिव है, यह नेरेटिव नहीं है, यह वस्तुता है, बेसिकली सब्वर्षन के तीर हैं, जो हमारे राष्ट्र को तोड़ने का प तो यह चलता रहा 2013 तक नेरेटिव कि जम्मू किश्मीर में आप ऐसे लोगों को इडेंटिफाइ करें जो स्टेक होल्डर से बात करें तो सबसे पहले हमारे दिमाग में यह प्रशना आता है जहां पर नेशन की बात हो वहां पर कौन स्टेक होल्डर हो सकता है एक नेशन ही स् जैसे इस्ट इंडिया कंपनी किसी अपने उपने वेश को आजादी देने की ओर जा रही है और उसे यह बात करिए किन से बात करना है ट्रांस्वर पावर करना है तो बात आगे चली अब यही नेरेटिव जब हमारे स्टेट में इंटर्नलाइज हुआ तो हमने देखा कि ज यह बिलकुल सही बात है ऐसा हुआ क्योंकि इंडियन स्टाइल एस्टेट अभी भी डिनायल में है कि उसने जनुसाइड नहीं माना इसको लेकिन यह भी मानना सही अगर 1947 का नरसमहार नहीं हुआ होता तो शायद नभवे भी नहीं हुआ होता और हमने इसको कॉंटियूटी जो आज से 500 साल पहले वहां गटनाय गटती थी उनके समाज में वो रिपीट होती है जैसे बरबरता किस तरह से वो करते हैं वो बरबरता आज भी होती है तो इसके कहीं उदारन नहीं हुआ है कि जब पलपसंद्ग्यक समुदाय का नरसमहार हुआ तो जब वहां पर एक सरल पर काफी काम किये मैंने का प्रोफेसर साब ऐसी बात हुआ था इसमें गबराने की ज़रूरत नहीं आप इसलाम की हिस्ट्री देखिए वहां पर ऐसे ही हुआ है ऐसे ही चीरा गया और वहां से एक्जामपल लेके मॉडरन स्टेट में आइसे ने ऐसे ही किया तो दुर बन गई कब तक आप एक कमनलिजम के ऊपर सेकलरिजम का जूठा प्लस्तर चड़ाएंगे जैसे आप उसके उपर प्लस्तर चड़ाते हैं वो गिर जाता है तो हमने देखा इसी संदर में सबवर्शन क्या है सबवर्शन का मतलब है जो स्टेट जो तंत्र अपने ही सिस्टम को खा जाता है उसमें आपको किसी आतंकवादी की आवशक्ता नहीं लेकिन वो तंत्र खा जाता है और तभी आप देखते हैं कि पूरे बारत में पाकिस्तान के बारे में हमें पता है हमें नाम लेने से परेज नहीं है कि वो बारत के प्रतिशडियंत्र करता है हमारे प्रत अबारतिये हैं लेकिन उनका काम अबारतिये हैं और उस अबारतिये दा के कारण दुश्मन की लड़ाई सस्टी हो जाती अब उनको सीमा पार से आपके यहां पर लोगों की बेजने की आवशक्ता नहीं क्योंकि आपका मानोसंसादन उन्होंने गेर लिया है उसका पोशन हो करनाना शूरू कर ऩूप हथ रेली से बाएं हरुद तुम ça है और काम करना शुरू करatics कि आप eh कूंभी और कन समाज के लोग हे हैं ये कोई ऐंकरम अ क्यों बोल रहे हैं को कस्वेश है क्यों होड़ तो हमें इसे गबराने की जुरूरत नहीं हमारे शास्त्रों में रावन का उदारन है कंस का उदारन है पता नहीं कितने राक्षसों का उदारन है तो राक्षस केवल शकल सूरत से बुरे थोड़ी थे उनके आचार विचार से बुरे थे आजकल के समाज में आजकल के हमारे इस व लड़ाई ये है कि राक्षयस मेरे गर में काम कर रहा हूँ, वो मेरा अपना साथी है, और आपने देखा होगा, कि जितने लोग बारत को तोड़ने की बात करते हैं, चाहे वो आपके टुकडे-टुकडे गैंग के लोग हैं, या बारत तेरे टुकडे होंगे, इन्शालला, ये अफजल तेरे कातिल जिन्दा, ये क्या है, ये ट्रेंड है, जिसको पहले कहा गया कि ये लॉइंड ओर प्रॉब्लिम है, जब कश्मीर में थी ये जमू कश्मीर में हम बात करेंगे थी, तो लोगों ने कहा ये लॉइंड ओर प्रॉब्लिम है, लेकिन जब ये पूरे बारत में आईस्ता आईस्ता तीस साल बाद इस cancerous growth ने अपना रूप लिया तो नहीं लोग उने समझा कि एक सब्वर से वार है ये 24 परगणा बंगाल में हो रहा है कहीं पर हो रहा है फिशली बड़ी एक सेमिनार में कहीं जनरल अमील शोरी साहब ने जिससे मैं पूरी तरह स जिसको पूरे बारत को गवर्न करना है उसमें क्या है कि आपको बारत की सांस्कृतिक दरोहर बारत की जीवन शैली और बारत के क्रिया कलापों को लाना चाहिए क्या रामायन में उदारन नहीं क्या महाबारत में उदारन नहीं हमारे पास पूरे मैनुल है आपके यहां पर आप मोसम की सबजी खाते हैं, मोसम का फल खाते हैं, तो स्वस्त रहते हैं, तो देश की मिट्टी से जुड़ी हुई चीजों को, जब आप उसको governance में लाएंगे, तो आपको अच्छे fruit मिलेंगे, आपने ऐसा नहीं कि, आपने कहा, इंडिया that is बारत, बारत that is इंडिया नही पहले, और पाकिस्तान को parity देने के लिए जब partition हुआ, तो आपने बारत की civilization link को काटा, आपने कहा, 15 अगस 1947 को as a state बने, जबकि हमारा दारा प्रवा पुराना है, तो एक बात रही है, दूसरी बात, अब जम्मू कश्मीर की जब बात करते हैं, जम्मू कश्मीर, अपने आप इंडिया, ये बारत का मुकुटमनी है, ये बात सुन-सुन के हमारा दिमाग में ऐसा impression बाते हैं, जम्मू कश्मीर, हमाले में बारतिय संस्कृती का प्रादुर्वाव है, जिसको मैं कहता हूँ कि बारतिय संस्कृत सिविलाइजेशन का fountain head है, नर्स सेंटर है, न्यूकलस है, जहां जैसे मस्तशक से different currents, thought currents निकलती है, पूरे शरीर को संचालित करती है, इस टूमलाइजेशे, वैसे जम्मू कश्मीर का हाल है, ये एक symbolism नहीं है, आप देखिए, जैसे आश्तो जी ने कहा कि संस्कृत केंद्र माना जाता था, संस्कृत केवल एक language नहीं, एक thought system नहीं, एक जीवन शैली है, जो साधना की गई, उसके आदार पर हमारा जो शैली डेवलेप हुई, चाहे वो aesthetics था, art था, culture था, आयूर विज्ञान था, बाशा थी, उन सब को पोशित पलवित किया कश्मीर में, और अभी कुछ सालों से हम आचारी अभिनोगुप्त को लेकर काफी जागरुक हो गए हैं कि आचारी अभिनोगुप्त ने क्या किया, उनका कहां कहां योगदान रहा, ये तो एक महा भुरुष हैं जिनके बारे में देश ने जानना शुरू किया, लेकिन ऐसे कहीं लोग हैं, जुनों ने बारत की बाशा, ब भारत की पदती, भारत की राजनीती को जनम दिया, काश्मीर से शेमेंद्र हैं, उत्पल देव हैं, बट लोलट हैं, बट कलट हैं, ललेश्वरी हैं, मातारुप बवानी हैं, अरिनमाल हैं, ये सारे Sanskrit tradition के लोग हैं, हमने बक्ती मुवमेंट्स के बारे में सुना हैं जो बं ये बताया गया कि चोद्वी स्ताबदी के बाद सारी development हुई, उससे पहले तो यहां कुछ नहीं था, और कहा है उससे पीछे आब बाद करिये, तो आपके सामने प्रशन उठाया जाते हैं, उस पर वो जाना नहीं चाहते हैं, यहां तो cultural academy में कुछ ऐसे गरंत हैं, वहां से सो वर्शों से चल रही, और यह आगे ट्रांसपर होती गई, पाकिस्तान का बनना हमारे पडोस में एक सोची समझी साजिश थी, क्या साजिश थी, कि अंग्रेज जानते थे, कि बारत में जो सुतंतरता आंदोलन है, वो हिंदू रिसर्जंस है, हिंदू रनाइसंस है, अग अगर आप देखेंगे पाकिस्तान का जो निर्मान हुआ, वो इस्लामिक क्रिसंट के दायरे में हुआ, जो आपके हिमाले को चीरता है, और एक फुट होल रखा गया, और यहां तक तो अभी हम यहीं कहते आएं, कि नहरू के कारण गलती हुई गलती, मानते हैं, लेकिन उन्हों साइड से जो जर्नल थे, वो अंग्रेज थे, वो रो काम कर रहे हैं, और यहां तक जो इंडियन नाशनल आर्मी थी सुभाश बोस की, उसके कुछ लोग भी यहां से निकल के उस साइड से लड़ रहे थे, बोस के खुद अपने बाई, बंगाल में सुहरवर्दी क साइड जोड़े थे, पटेल का क्या रोल रहा, उस पर भी बड़े प्रशने चिन्द जब महराजा हरी सिंग को उन्होंने उनके साथ पत्राचार किया, उन्होंने लिखा कि मुझे नहरू से तो कोई उमीद नहीं थी, क्योंकि उनका आउटलूक कुछ और था, लेकिन सरद अमबेदकर का है, वो बिल्कुल कांट्रारी है, जो हमें बताया जाता है, हमें दो बार सोचना पड़ता है, क्या वहीं अमबेदकर है, इनके बारे में हमें पढ़ाया जाता है, और वी वर्शिपिंग वाल्स गॉड्स, तो ये चीजें जो थी, अपने आप में से बाहर निकालते हैं, तो आपको उसको अनहिंज करना आसान हो जाता है, जम्मू कश्मीर में यहीं हुआ, अंग्रेज और जहादी और चीनी इंपिरिलिस्ट भी ये जानते हैं, कि अगर बारत की प्रभुसत्ता, अखंडता और बारत के राष्ट्र को तोड़ना है, तो आपको कुछ नहीं करना, आपके उसके नर्व सेंटर हिमालिया को तोड़ना है, जिसको मैं क्या था हूँ, डिस्मेंटिलिंग अप दे नौर्दर्न फ्रंटियर इन दे हिमालिया से, यह पिछले कहीं सालों से काम चल रहा है, ग्रेट गेंगे, टाइम से जॉन की ने जनोसाइड करना, और कुछ हतोक्तों में कहूंगा, जनोसाइड से बढ़कर भी डेमोसाइड करना, और ताकि आपके लिए ग्राउंड क्लियर रहे, अगर आप देखेंगे पूरे हिमालिया सेंटियर में, टाइम टॉ टाइम यह चीजें होती रही है, आप उटान में संस्कृताइज किया, हमारे वेस्टरन लैंड जो थे, यह सारे इनका जो विस्तार हुआ, यह जमो कश्मीर से आगे हुआ, कुमारबट, कुमारजीव, ऐसे लोग, जब बुद्धिजम को भी संस्कृताइज किया, एक टाइम में जब बुद्धिजम ने भी विगटनकारी रूप ले लिया था, तो यह कश्मीर के संस्कृतिस थे, जिसमें कुमारजीव जैसे लोग, अश्वगो जैसे लोग, इन लोगों ने इसको संस्कृताइज करके पूरे हिमालियन, सेंट्रल एश्या तक ले गया, जिससे बारत का सामराज बढ़ा, जिसको हम आज की डेट म इंडिया कह सकते हैं, इंडिया's western lands, इरान भी बारत के उस प्रुभुसक्ता में आता है, तो कहने का मतलब यह है, अंग्रेज या अबरहमिक रिलिजन्स जी जानते हैं कि बारत को डिस्मेंटल करना है, तो हिमालिया तोड़ना होगा, हिमालिया तोड़ना होगा, तो उसको अब दिसंकृताइज करना होगा, आप उसे दिसंकृताइज करेंगे, तो उसके लिए जो वहाँ की इंडिजिनियस पॉपुलेशन है, जो सांस्कृत पॉपुलेशन उनको डिस्प्लेस किया, जब कश्मीर से हिंदू डिस्प्लेस किया, जब काफी कम लोग चानते हैं, न मैं भूमिका बना रहा हूं और इस भूमिका में आज की डेट में हम यह देख रहे हैं कि जो इंडियन स्टेट is in conflict with इंडियन निश अपनी बॉड़ी खुद अपनी बॉड़ी के सेल्स खुद अपनी बॉड़ी को खा रही है क्योंकि ऐसा निर्मान हुआ और एक प्रॉब्ल दीजिये सैडल वगेरा वो चलेगा नहीं अडेगा जब तक उसके पर टांगे वाला चाबुक नहीं बरसाएगा वो हाल हिंदू का हो चुका है जिसे हम कहाते हैं सिकनेस अप स्लेवरी जब आपको आपकी दुश्मन में कॉलिटी नजर आना शुरू हो जाएं ये गीलानी साहब हैं कम से कम प्रिंस्पल के आदमी हैं इन से बात करिए ताकि देख लेंगे जुश्मन में कॉलिटी लेकिन जो राश्ट्रवादी है उससे आप बात नहीं करना चाहते हैं ये तो है इसको देख लेंगे लेकिन उसको पहले उसका हिर्दय परिवर्तन कर लेते हैं ये एक और बड़ी इंट्रेस्टिंग बात या कहूंगा, कुछ साल पहले मुझे हाइदराबाद जाने का मोका मिला, यह पूरे देश के लिए काफी इंपॉर्टन बात है, चार मिनार से लेकर मेंन सिटी तक में गूंता रहा किसी सेमिनार के विशे में गया था, दो साल पहले की बात है, तो मेरा मन बड़ा दुखी हुआ, मेरे मन में शायद था कि यहां पर हिंदूस जनसंख्या और मुस्लिम जनसंख्या लगबग बराबर बराबर की है, ऐसा ही है, और डुख की बात ये थी, वेदना ये थी, कि वहां गो मास बिलकुर ओपनली बिक रहा था दुकान जब कुछ देर के लिए में काफी डिप्रेशन में गया, मैंने का क्या मैं बारत में हूँ, और जहां पर हम लोग क्या थे, बिलकुल दार्मी का अपना देश है, वहां पर चल रहे हैं, मेरे मित्र साथ में थे, जम्मू से थे वो, तो मैंने का यार बड़ा दुख हो रहा ह है, बहुत ज़्यादा परसेंटेज है, लेकिन आज तक, यहां के महराजा की दूर दर्शता देखिये महरा जहरी सिंग के टाइंग में भी, उन्होंने कानून पास किया, गो हत्या विरोध कानून अभी भी लागू है, पांच अगस से पहले भी था, जिसे हम रंबीर पिन कि यह विरोध करेंगे, परतिकार करेंगे, लेकिन आज की डेट में सबवर्शन, जो जमू किश्मीर में हैं, पूरे बारत में, जहां पर जन संक्या हमारे लोगों की जादा है, वहां पर यह धर्म विरोध काम हो रहा है, और अपने ही लोग इसको बढ़ावा दे रहे हैं क्यूं दे रहे हैं, क्यूंकि सबवर्शन इंटरंच होगे, तो इसको तोड़ा कैसे जाए, मैं बार-बार ही उदारन देता हूं, बगवान कृष्ण ने जब पूतना का वद किया होगा, तो छोटे से बच्चे थे, ग्रूप सी स्त्री उन्हें स्तनपान कराने आई, तो इन विगटनकारी शक्तियों को केवल इतना कहने की अपेक्षा है, कि हमने आपको पहचान लिया है, तो आप देखिए, इनकी आदी शक्ति शीन हो जाती है, और आज की डेट में ही हो रहा है, आज इतने बड़े संकट में भी, जब हम सीमाओं पर देख रहे हैं, किस तरह लगी हुई है, कोई कह नहीं सकते कि हालात की सोर जाएंगे, लेकिन इस चीज की भी काफी खुशी है, कि देश जो करोना के इस लड़ाई से लड़ रहा है, और बाहर से राक्षासी शक्तियों के साथ भी मुकाबला कर रहा है, लेकिन मन में कहीं पर भी हतोत साहित नहीं हम लोग, लड़ाई लड़ रहे हैं, और दूसरी बात है, कि क्या हमने कभी इस चीज को पैचानने की कोशिश की, कि हम पैरिटी दे रहे हैं लोगों को, राष्ट्रवाद और अराष्ट्रवाद को पैरिटी देने से ये प्रॉब्लिम हुई है, जम्मो गश्मी, और इसके का बनी, जब PDB के सा सरकार बनी, तो Agenda of Alliance बना, सांजा कारिक्रम हुआ, उसमें किन लोगों की गलतियां रही, लेकिन वो बाद में निकला Agenda of Abdication, क्योंकि जब आपको पता ये गलती करेंगे, आपके पास Prune Track Record है, तो आपको उस और जाने की जरूरत नहीं, तो आज की डेट नहीं होगा, आपके पास Social Media है, सब कुछ है, आज की लड़ाई लड़ना बहुत असान, नबे के दशक में जो हुआ, न तो Social Media था, न Print Media था, सारा State Sponsored था, और आज की डेट में, आप एक Media का ये Video Clip से सारी Game Change कर सकते हैं, तो कहने का मतलब, जम्मू कश्मीर को एक अलग तर यूनिन टेरिटरी लेकर बैठ गे तो बड़ी देर से उनकी डिमांड भी रही, डिवलप्मेंट होगी काफी जुरूरी भी है, फ्रंटियर एरिया है, दूसरी बात, जम्मू को लेकर आज कल अग जम्मू में भी अगर देखेंगे, लोग सतोच साहिद भी है, क्यूंकि ब जो मिसाहिल को लेकर हम भी बात करेंगे, बाद में उसमें क्या टूटियां, पाकिस्तान रिफ्यूजीज को अभी वहाँ पर अधिकार मिल गए, लेकिन कुछ और उसमें समिकरन उबर के आ रहे हैं, जिस पर काम करने की ज़रूरत है, मेरे बाकी वक्ताब बोलेंगे उस प तो कहने का मतलब है कि अगर आपने बारत को विगटन करना है उसका, तो उसके दर्म से उसको अलग कर दो, परमार्थी का और विवहारी का को अलग कर लो, और देश टूट जाएगा, और ये आने वाले टाइम में बहुत खतरनाक भी हो सकता है, अभी जो 370 को तोड़ने की इसको नूट्रलाइज में खतम नहीं कोँगा, नूट्रलाइज किया गया क्योंकि उसके कुछ कारण है, और पैंती से तो गया, बैकडूर से आया, बैकडूर से ही गया, इसके बाद यहाँ तक सीमित होने की आवशक्ता नहीं, ये रियार्गनाइजेशन का पहला स्टेप जिसको हम पोलिटिकल रियार्गनाइजेशन कहते हैं, जम्मू कश्मीर की समस्या जो है, कोई समस्या नहीं है, समस्या केवल कश्मीर में कुछ जिलों में, जो है, अलगावादी विचारदारा की जो नर्व सेंटर का काम करते हैं, और उसके बाद उसका पोशन करते हैं, ल तो बाकी राष्ट्रवादी जनता उसको कभी on board नहीं लिया, अगर राष्ट्रवादी शक्तियों को on board लिया होता, यह isolate हो जाते, लेकिन इन्होंने राष्ट्रवादी शक्ति का जो उपयोग की एक sandbag के तोर पर किया, जिसके कारण आगात बारत में होगा, अटाक जम्मु क दिल्ली में, दिल्ली जैसे शहर में हमने कभी सोचा नहीं था कि जो पीछे हुआ, यह उसी का काम है, उसी शक्तियों का काम है, जो किश्मीर में काम करनी, पैन इंडियन प्रोसेस है, कि आपके academics में, आपके media में, कहीं पर भी आपके proxies बैठे हैं, वो आपकी मेरी शकल मे अब लड़ाई यह है, दूसरी बात यह है, कि क्या लड़ाई के वल फ्रेंट पर लड़ी जाती है, नहीं, यह जो लड़ाई है, शायद आज से 20 साल पहले, 30 साल पहले, कुरुकशेतर के तोर पर मैदान, जंग मैदान में लड़ी जाती थी, अब इसका जो सारा प्रोसेस और फार्म शिफ्ट हो चुका है, we are fighting virtually on every front, जाये जैसे आस्तो जी ने को slide बताई हमें, कि यह discourse, यह discourse, यह discourse, यह लड़ाई है, आप इन frontों पर जिस-जिस discourse कि उन्होंने बात की है, जिसका इन्होंने वर्गी करन किया है, यह वर्गी करन जो है, यह हमारे front है, मीडिया में ह और एक बात कहूंगा, दुश्मन से हमेशा समझ ये, चाहे वो Christian Missionaries हों, चाहे वो जहादी हों, इनका पैटरन सेट है, इनका एक स्ट्रक्चर सेट है, जो 1947 में भी था, चाहे अधिकारी डॉक्टरिंग जब भारत का पार्टिशन हुआ, मुस्लिम लिक को सपोर्ट किया गया, तब था और अब है, सेम है, और उसके डांचे में काम हो रहा है, और academic उसको बनाते हैं ये, पुरा हमारी और से slogan रिंग हो, एक डांचा नहीं बना, तो we have not been able to work on it, तो इसका कारण यही है, हमारे पास facts हैं, हमारे पास history है, हमारे पास database है, लेकिन उसको convert नहीं किया गया, क आज की date में, जब ये Hindu renaissance की बात चल रही है, आजकल की भी जो सरकार बैठी है, हमारा उनसे कोई दूराबास नहीं है, कोई उनसे मतबेद नहीं है, विचारदारा को लेकर, लेकिन एक संदेश जो है, वो ये है, कि आपको जो mandate मिला, दो बार मिला, आगे भी मिले, वो बा रहा, ये केवल development का वोट नहीं था, ना तो ये compromise का वोट था, ये Hindu resurgence का वोट था, ठीक है, जो श्री अरबिंदो, सौतंत्रवीर विनायक दामुदर सावरकर या बालगंगादर तिलक ने सांस्कृतिक राश्ट्रवाद की इलग जगाई, जब Congress split हुआ और उनने देखा कि Congress विगटन कारी शक्ती है, एक imperialist proxy है, उनने बारत के भीज को बचा करना, तो ऐसी सित्थी में क्या करना है, कश्मीर में हिंदू या जम्मू में हिंदू क्यों लड़ रहा है, वो लड़के जीत भी रहा है, ये मैं बता दूँ आपको, निराशा की बात नहीं, लोग कहते ह हैं, कि आप बड़ी positive बात करते हैं, मैं लोगों को क्यों निराश करूं, जब मेरे पास positivity हैं मेरे पास, विगटन में, जब भी आपके पास तूफान आरे हैं, तब ही बचेंगे, इसलिए बचे, क्योंकि हमालाई में हमने जब आपका प्रजातंत्र, आपका राजतंत्र, आपका कोई भी तंत्र आपके विरुद काम कर रहा हो, तो आप बीच को बचा कर रखेंगे, ये गुथी है, एक moral है पूरे बारत में, आप अपने सांस्कृतिक बीच को बचा कर रखेंगे, और उसको पोशित और पलवित क रही है, बीच ही वट वरिष्च का रंग रूपदारन करेगा, और वहीं हो रहा है, ये बीच ही बचा हुआ था, कितनी बार हमें 47 में तोड़ा गया, उससे पहले हमारा भूमी अदे ग्रहन हुआ, लेकिन समय काम है, तो मैं इसको कंक्लूड करूँगा, तो कहने का मतलब ये है कि विगटन को हम पैचान चुके हैं, अब डरने की आवशकता नहीं है, लडने की आवशकता ये नहीं है कि हमने हतियार उठाने, हतियार उठाने का काम हमारे प्रोफेशनल लोग कर रहे हैं, लेकिन जो विचार है, विचावैचारिक लड़ाई बहुत बड़ी है, तब ही मनोबल सेना का भी बढ़ता है, और ये डी संस्क्रिटाइजेशन की प्रोसेस है, ये केबल जमू कश्मीर की लोकलाइज प्रॉब्लम नहीं है, ये बारत को तोडने की साजिश है, जिसको हमने डिकोड कर लिया है, आपके सामने इस पुस्तक में भी रखा मेरे दोन प्रॉप से रखी है, और जिस तरह से सारा परिप्रेक्ष आपने हमारे साथ शेयर किया है, वह वाकिए प्रशंसा की योग्य है, ये जानकारियां नहीं थी, और जो कुछ चल रहा है, और जितने व्यापक सतर पर इस सिस्टम चल रहा है, उस सिस्टम को आम इंदोस्तानी आम आतनागरिक नहीं समझ सकता, उसको मालूम ही नहीं है, और बल्कि आपकी बातों से मैं दो बातें कंक्रूट करके मैं उसके बाद श्री राजन गांदी जी को आमंदरिक करूँगा, एक तो ये कि हमने आम भारतियों को रोटी पानी और उसके मसले में ऐसा उल जा गिया कि वो उसे बाहर सोच ही कुछ नहीं सकता, नंबर दो हमने प्लिटिकल डिस्कोर्स में ऐसे शब्दों को प्रवेश करवा दिया, ऐसे शब्दों का हमने प्रियोग कर दिया, कि आत्मी अपनी भाषा में सोचना ही भूल गया, जो भाग्य ये है इस वक्त भारत का कि सारा भ वहां पर जस्टिस सिस्टम का मतलब म्याय नहीं हो सकता, वहां जस्टिस है तो कि आप सारे संस्कित साहिते में लेखेंगे, और जो लोग संस्कित में चुड़ी वह लोग है, मुझे में मालूम कि वो लोग किस तरह की रिसर्च करते हैं, अधिकार शब्द का अर्थ आपक कहीं नहीं आया, आपके अधिकार का मतलब है कि यह आपकी ड्यूटी है, लेकिन हमने उसको कन्फ्यूज कर दिया राइट के साथ और इसा घपला कर दिया है, कि हम अपने अस्तित्वों को अपनी अस्विता को ही भूल गया है, अपनी पहचान को भूल गया, और जिसे कहते मैं चाहूंगा कि अंत में हम इस बात पर निर्ने करें कि पुलिटिकल डिस्कोर्स में जो भाशा इस्तिमाल की जहरी है, शब्दावली इस्तिमाल की गयी है बिछले सत्तर सालों में, उस पे हम कभी हम चर्चा कर पाएं और करें उसको देखें और समझें, तो इनी शब्द चाहिए जाने हांजी जी जी कि अलों जी सर एक सेकंड मैं मुझे लगता मुझे ही अन्म्मूट टेटन पड़ेगा जी सर थोड़ा उच्छा बोलिये कम आ रही है अवाज आ रही है जी जी आ रही है नमस्का जी बहुत बहुत धन्यवान इस परीचर्चा में तोड़ा उच्छा आ रही है अभी आवाज आ रही है अब आ रही है अब क्लियर अब तरह आपको बोला अपने लिमिट्स में जो हम एक रहे हैं सुन रहे हैं रिचर्चा में चलता रहा है यूज़बर में भी चल रहा है आपका टीवी चैनल में भी चल रहा है लेकिन अल्टीमेटली इसका स्टार्ट कहां से हुए यह चीज़े कहां से शुरूबर में जाना चाहूंगा कि हमारी चर्चा हम्यशा क्श्मीर को लेगे पश्मीर में यह हुआ किश्मीर का यह है यून डिल्टरिया किश्मीर के यह किश्मीर यह किश्मीर आया कहां से इसकी परिभाशा में अगर हम चलेंगे हिस्ट्री में जब हम जाते हैं तो जे एंड के की जो स्टेट है उसको आप कहते हैं मोस्ट प्रेस्टीजियस प्रिंस्पली स्टेट थी ट्वेंटी वंगन सल्यूट वल्ड कहां से आई यह चली जब आपके मुगल्स आए 600 साल मुग महराजा नचीजि सुग्जी ने जब देखा थिति नान दो इसमें माराजा ने एक वारियर लिया जमू से गुलाव सिंग गुलाव सिंग्जी वफ सक्सी ज Techno थे कि महराजा रंजीज सिंग की आर्मी को वार आफ गुमर्ट में डिफीट किया। वहां से इंप्रेस होके वो 18 साल के गुलाब सिंग को महराजा ने अपने साथ लिया। और 17 जून 1822 को जिसकों बोलते हैं अकनूर में। जियो पोता है एक पेड है जगा है सिगनिविकेंस है उसकी वहां उनका राजे विशेख हुआ 1822 अब महराजा गुलाब सिंग वो शक्स थे जिन्हों ने इसको सिर्फ जेंड के तक सीमित नहीं रख उन्होंने किश्मीर को पार्ट बनाया तिबद के साथ लड़ाई हूँ ल लेकिन महराजा गुलाब सिंग के बाद क्या हुआ बहुत सी ऐसी आपदाएं आती रही जैसे पॉल्रा आया आपका प्लेग आया पॉपोलिशन मरती भी रही हमारी एक स्टेड में बड़ी प्रावलम थी जम्मू का किश्मीर के साथ लिंक कोई रोड ही नहीं थी एक सिंग लिंक बनाने की कोशिश दी ये सब चलता है लेकिन अंग्रेजों को ये चीज मालून थी कि अगर हिंदुस्तान में हमने राज करना है तो जे एंड के को लेना अपने साथ बहुत ज़रूरी है उस बैक ग्राउंड में उन्होंने क्या किया परताब सिंग जी पे महराजा प परताद मिले हुए हैं चिठीयों का अधान परतान हो रहा है और हम अंग्रेजों के ये अगेंस काम कर रहे हैं उस उस बैक्राउंड में फस्ट जो रेजिडेंट जेंड के में आपका इस्टैबलिश हुआ सार मेरेकल वाली वर जॉन थे उनको लाया गया गया और पावर् चलता रहा ये सिलसला चलता रहा आगे चलता रहा मीन टाइम आपका इंडिया में अलीगड मुस्लिम इनिवस्टी की खिलाफ़ मौवमेंट शुरू हुई और फार्चुनेटली गई है या अनफार्चुनेटली गई है शेक साब भी पाड़ अधा दैड मौवमेंट से उस जबू के डोगरा राज ये हमारे किश्वीर पे भी कर रही है तो क्यों ना एक वही पैटरन पे हम एक खिलाफ़ मौवमेंट इनके अगेंस्ट भी स्टार्ट की जाए तो मीन टाइम जो अंग्रेज से वह अपने पैटरन पे चल रहे थे एक वह अब्दुलकादर जी उन् अपने धन से चल रहे हैं शेख ली अपने धन से चल रहे हैं अटीमेटली कादिर साव को पकड़ा 1931 में उन पे ट्राइल हुआ उसी ट्राइल के दुराइन आप 1931 में रॉइस भी हुए और यह सारी चीजें की गई सिर्व महराजा हरी सिंग को टेम डाउन करने के लिए उ 1932 में आपका शेक साथ यह मुस्लीम कॉन्फरेंस स्टैबिश यह मुस्लीम कॉन्फरेंस थी नैशनल कॉन्फरेंस नहीं थी इडवास मुस्लिम कॉनफरेंस और चलते एगे लिकिन जब इन्हों ने देखा कि अब पिश्मीर में उस टाइं में ऐसा तो नहीं था पड़े-ल लेकिन जब यही चीज़ें होती गई होती गई तो शेक सामने देखा कि अगर मैं मुस्लिम कांफरेंसी नाम रखता हूं मेरे साथ किश्मेरी पंडित नहीं जुड़ते मेरे साथ मेरा एक जो लॉजिक है इंडिया में चलना चाहिए और नहीं चला सकते इसका नाम चेंज किया हूं 1939 में मुस्लिम कांफरेंस का नाम चेंज करके रखा गया नैशनल लेकिन जैसे ही नाम चेंज हुआ तो इनके और साथी चोदरी शायद अबास थे उन्होंने दुबारा इसको खतम किया मुस्लिम कांफरेंस एक और धड़ा बन अब दो धड़े बन नैशनल कांफरेंस भी चल रही है और मुस्लिम कांफरेंस के शेख साब का नेरु साब के साथ बड़ा संवाथ बड़ा प्रेम भाव और रीजन नेरु साब जी को बता हो हम तो बता नहीं सकते हैं में नैशनल कांफरेंस बनी बनी इंतन से रीनेम हुई मुस्लिम कांफरेंस से नैशनल कांफरेंस बनी 1940 में नैरु जी ने डिक्लेयर किया कि नैशनल कॉंफरेंस इस ता ओली नैशनल और्गनलिजेशन रिप्रजेंटिंग जी एंड़ी सीज़ा डिस्कोड जम्मू से कोई पार्टी नहीं पिश्मीर में मुसलिम कॉंफरेंस भी है और भी है लेकिन सिरफ नैशनल कॉंफरेंस को दी गई एज नैशनल पार्ट उसकी रिपरकॉशन क्या हुई उसकी रिपरकॉशन हुई नैरु और जब शेक साब को लगा कि नैरु जी अब आ गए हैं मेरी लाइन पे नाइंटीन फॉटी वन में जितने एंसी मेंबर थे कैबिनेट में प्रजा सबाब होते थे रिजाइन और साइमल्टेनेस वहां से हमारी कुट इंडिया मुवमेंट शुरू हुए यहां से कुट शुरू हुए महराज हरी सिंग को बोला कि आप छोड़ो यह चोड़ो हमार अब प्रिलूट आ गया कि 47 के आसपास सिच्वेशन ये थी कि अंग्रेजों ने डिसाइड गिया कि हाँ जी ठीक है हम चैये जो भी राजा है महराजा है पॉपुलेशन मुसलिम है मैजरॉर्टी या हिंदू है मैजरॉर्टी राजा डिसाइड करेगा कि उसको किस साइड पाकिस्तान जाना है या इंडिया के साथ है इस डिसकोर्स में एक बड़ी इंपॉर्टेंट चीज थी कि मैंने आपको पहले भी पताया कि परताब सिंग के टाइम ही थी हमारे जो राजा महराजा थे उनकी पावर ले ली गई वापिस ले ली गई यू कैनाट डिसाइड व करें जेंडे के उनको किस साइड जाना है पाकिस्तान के साथ जाना है इंडिया के साथ जाना है क्या करना है तो जब शेक साब ने यह चीज देखी यह यह तो सारी गडबड उल्टी बैटरी है मैं अगर नहरू के साथ में मिल जाता हूं या किसी करन से भी आ जाता हूं यह मेरी इदाल तो गल्ने निवाज़ बाट यह तो अल्टिमेटि महाराजा ने डिसाइड करना है। यह मैंने इडिया के साथ जाना है पाकिसान के साथ जाना है या मैंने क्या क्रिणा कुछ उन्हों ने कुट किष्मीर को खरीदा हा महाराजा रजीज सिंग से क्या है क्या नहीं हम नहीं मानते हैं अब क्या हुआ जब महाराजा हरी सिंग के यह चीज़ें देखें तो ट्रेजन लिया गया यह तो आप स्टेड के अगेंस्ट वर्ट कर रहे हों शेख साब को अरेस्ट किया गया है उनको बचाने हम नहरू साब के खास थे नहरू साब अपनी उसमें चल रहे थे कि पता नहीं क्या है क्या नहीं है क्या वेस्टिड इंटरस्ट है और सबसे बड़ी बात थी क्योंकि नहरू जी खुद किश्मीर से बिलॉंग जरते थे तो एक special soft corner था किश्मीर का इशू मैं खुद हैंडल करूँगा जो भी हो जाए किश्मीर का इशू मैं खुद हैंडल करूँगा पूरा भारत वरश का इशू सरदार बडेल ने हैंडल किया एक किश्मीर का एक इशू था जो नहरू जी ने अपने हाँ तो नेरू जी बचाने पहुंचे अपने शेक साब को अरेस्ट कर लिया गया वापस बेज लिया गया एक सौड़ाव डिस्ट्रस्ट टोटली बन ले अब जब बारी आई 47 में साइड लेने की इट वास क्लियर के नेरू इस गॉइंट वी दा पीएम आफ आपका पाकिस्तान जो भी है प्रेजिडेंट बनेंगे चेर परसंगे जिन्ना विल भी दा में परसंगे इस डिस्कोर्स में महाराजा ने सोचना शुरू किया अब बना द देखिए जो इनिशिल बॉंडरी नाइन हमारी बनाई गोगए जो भी इनिशिल बाउंडरी लाइन बनाई गई जी एंड के का कोई रोड के साथ कनेक्टिविटी ही नहीं थी विद रेस्ट आफ इंडिया यह यह फैक्ट आप मेंसे बहुत से लोग नहीं जानते होंगे जी एंड के कोई कनेक्टिविटी ही नहीं बनाई तो उस टाइम में जो चीज जो बोल दा जाता है जो हम पढ़ते हैं जो मैंने पढ़ी है कि जी एंड के को ऐज़े पेट ही आ गया था कि एट दा टाइम आफ रीगंसिलेशन हैदराबाद को हम इंडिया रखेंगे और कीपिंग इन व्यू के मुस्लिम मैजॉर्टी यह स्टेट है हम इसको अगर अगर बात आएगी कि लेन देन की बात आएगी तो हम लेन देन में कि इसको सेटल करेंगे कि जी एंड के विल बी गुएंग टू पाकिस्तान एंड हैदराबाद विल बी कमिंग टू यह सारा जो आपको मैं बता रहा हूं कि बांडरी वाल का यह बांडरी कुमिशन हो रहा बना इस सारी चीज़ें कीपिंग इव्यू तैट फिक है जी एंड को अल्टीमेडली वहीं जाना है तो इंडिया के साथ जरूरत ही नहीं है कि अल्टीमेडली जब नहरु जी ने थोड़ा इंट्रवीन जिया जो भी इंफुलेंस लगाया तो हमें यह तीन डिस्ट्रिक मिले गुर्दासपूर के तो हमारी रोड कनेक्टिविटी जब यह र चाहिसान जाएगी और मेरी पब्लिक पूरी तरीके से आप कह सकते हो के अल्टीमेडली उसका एंड क्या होगा हीनो उसको पता था कि इसका एंड क्या होगा पब्लिक भी मारी जाएगी और मेरा तो जो होना है वो हो गई होगा और वो हो रहा है आज अगर आप पाकिस्तान में देखें तो वो चीज़ जो माराजा हरी सिंग ने 47 में 4C की थी अगर ये हिंदू मेजॉर्टी हम चले भी जा हैंगे उनका हशर क्या होगा क्या वो आज भी देख रहे हैं कि वो क्या उनका वीजन था माराजा अरी सिंग का और क्या वो फैक्चुली राइड थे के नहीं थे उस पर इफेक्ट्स हैं अब जब हम बात करते हैं तो माराजा हरी सिंग ने 1 उन्हों ने इक चीज़ देखी कि मेरी boundary तो उपर भी सबसे मिलती है अफगानिस्तान तक जाती है इधर से चाइना तक जाती है मैं इनके साथ जाएं कियो मैं ना पाकिस्तान के साथ जाता हूँ ना मैं इंडिया के साथ जा उन्हें ने एक treaty मनाई एक treaty बोली कि इस्टेटस को सबसे ताजूब की बात है पाकिस्तान एक पाकिस्तान ने वो ट्रीटी साइन की इंडिया रिफ्यूस्टू साइन डैटरी लेकिन पाकिस्तान ने वो ट्रीटी साइन की ठीक है हमें यह चीज बंजूर है तो अप लीज इंडिया के साथ नहीं जा रहे हो हम आपको अब उनकी डायवॉलिक थी इंटेंशन थी के फिलाल इनको ऐसे करो पार में हम देखे हैं क्या करते हैं या क्या नहीं करते हैं तेकिन वो कहते हैं जो होनी होती है वो होके रहती है तो पाकिस्तान में कम्मिनल राइट्स शुरू हुए कि ये उसकी रिप्रक्रशन इंडिया में भी शूरू हूई और उसकी रिप्रक्रशन जी एंड के में बी शूरू ही जिसको यह जमूराइट्स बूलते हैं यह है रजोरी में हुए मेर पॉन्च में हुए मीरपूर का तेरा नंबर आव प्रद्टिक स्टोरी जिनका कोई रेंन आती हो हमारा कोई रिल्वेइंग नहीं के साथ embodied Đक तो कूई सारी चीजे बन होनी शुरू हुई रेस्टर आप का एक तरफ होगा सारी चीजे एक तरफ होगी लेकिन इस फ्यूट में भूमते रहे एक शेक साव आपके अंदर थे साड़े दीन साल के ट्रेजन के उसमें चार्ज शेट वहांस बहांड प्रिजन आपके मुस्लिम कॉंफरेंस वाले चोदरी साथ भी वहांड बार्स थे आजाके आपकी लीडर्शिप क्या थी? लीडर्शिप आजाके आपकी महाराजा हरी सिंग लेना है इन्होंने की पाकिसान को पता लग चुका था कि महाराजा हरी सिंग हमारे साथ नहीं आने वाए तो वाट इस बेस्ट कोर्स बेस्ट कोर्स यह है कि जितने भी मैजॉर्टी एरिया थे मुसलिम मजॉर्टी एरिया यह सारे कठे एक टाइम में रिवोल्ट करें और भी विल गट मजब पाकिस्तान तो जिसको आप ट्राइबल वो कहते हैं जी अटैक हुआ जी ट्राइबल आगे ट्राइबल तो नहीं थे वो पंजाब गवर्मेंट की आर्मी थी पाकिस क्या थी जो महराजा हरी सिंग को पताला किया कि हाजी फोज आ रही है मेरा एरिया मेरा राजे जा सकता है मैं डिफीट हो जाओंगा अर्टीम एड़ी पाकिसान से उन्होंने हेल्प मांगी इंडिया से नहरु जी ने कंडिशन रखी पहले आप शेख साब को छोड़िये उ मैं इस बाद पे क्यों स्ट्रेस देना चाता हूँ मैं स्ट्रेस इसलिए देना चाता हूँ कि एक इंसान जिसकी हिस्ट्री में आप जाएं जिसकी हिस्ट्री यही कहती है कि आटोनॉमी चलना है कुईट किश्मीर मुझे इंडिपेंड़नस चाहिए मुझे ये चाहिए नह के लिए खड़े हुए नहरु जी हमारे नेट रिजल्ट क्या हुआ नेट रिजल्ट ये हुआ वो खीचा तानी चलती रही महाराजारी सिंगुन को छोड़े नहीं नहरु वां से हल्प करें नहीं हुआ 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 त्रीटी साइन होगी महाराजा जी ने बोल दिगा ठीके जी आएं विद इन के आप यहां से जाओ तो हम पे जाके सैटल हो जाओ आपके बेड़े को हम यहां पे बना देंगे शेक साब को रिन दे दी गई काम चलता गया और ठाइटी यह है कि जिस इंसान जिस महाराजा ने ट्रीटी साइन की मैं वो लेंग्वेड यूज नहीं करना चाहता हूँ बट वो जो लफज है ना कि थारी पार महाराजा वास तरी पार फ्रॉम जेड के शोला साल वह इंसान महाराजा वं जेड की और 14 के वह जेड के में एंटर नहीं कर सकते है इस रिजन रिजन सिरफ तो प्लीज वन पर्टीकुलर फैमली शेक साब को कुछ करना है तो करना है ए वीडियो आरहे तो अर्य कि मैं अunda वीडियो नहीं नहीं लेकिन वाइब सिल्सक्राइब कि विडियो क्यों बंद हो गया को है कि अब्रियो क्लिज काने बंद हो गया कि calf अगर हम इन चीजों में चलें है षंटिनीटी में होगा हम देखते है बन गई, गौर्वर्मेंट बन गई, सब कुछ हो गया, तो ड्रामा और शुरू हो गया, जो रूल कर रहे थे, असेम्बली बनी, 30 सीट्स उनको असाइन हो गई, जो अब बनाएगे, बाकी की सीट्स उनको असाइन हो गई, अब इसी की हिस्ट्री में अगर हम चलें, तो RSS has its own role to do, ऐसा नहीं है कि हम आज की डेड़ में बात करते हैं कि हिंदूस का कौन था, उसका भी था, आर्टिस्ट थी, RSS was there, महासभा वासदेर, प्रजा परिशद वासदेर, अर्गनाइजेशन्स थी, लेकिंग नेगोसेशन नहीं की गई उनके साथ, पोर्फरंट पे लाया शेक साथ को, पोर्फरंट पे प्रजा परिशद नहीं आई, पोर्फरंट पे महासभा नहीं आने दी गई, पोर्फरंट पे RSS को नहीं आने दिया गया, आप में से कितने लोग जानते हैं बलराज मुदोग जी को, आप में से कितने लोग जानते हैं जगडी शबरोल जी को आप में से कितने लोग जानते हैं क्रिशन देव जोशीजी को hardly anyone लेकिन ये वो इंसान है जोनों ने RSS को establish किया 1939 में जमो में प्रजा प्रशियत को बनाया keeping in view कि ये हो क्या रहा है मेरे कहने का ये मतलब है जो decisive आपकी forces act कर रही थी उस time में लोग उस time भी देख रहे थे कि ये क्या हो रहा है समझ रहे थे इस चीज़ को protest कर रहे थे प्रजा प्रशियन ने एक agitation नहीं चलाई तीन तीन agitation चलाई तेकि net result क्या निकला net result ये था आपके जितने भी ये members से सारे arrest दिये गे सभी को जेल के अंदर डाल दिया गया क्यों डाल दिया गया पी सीटें जम्मू की है प्रजा परिश्यत लड़ना चाहती है तेरा candidate उनके technical reasons से reject कर दिये गे उन्होंने party ने bycourt ही कर दिये elections का clean sweep हुई NC की पूरी की पूरी government बना दी गई constitution अपने असाब से बना दिया गया हर चीज अपने असाब से बना ली गई और जम्मू का रोल किया गया जम्मू ने गेंड a big deal वो जो train bus हमने miss की जो प्रजा परिश्यत ने miss की वो 30 seats वाली उसका खुम्याजा हम आज भी बहुत रहे हैं ये fact है वो 30 मेंबर अगर हमारे असेमली में होते इसी वोड़ है बिन डिफरेंट टोटली डिफरेंट लेकिन नहीं हुआ क्यों नहीं हुआ क्यों नहीं हुआ कि जो forces देली में बैठी थी उनको subversion नजर नहीं आया उनको सिर्फ एक family शेक साम नजर आई हमने इसको सबूड करना है जी जान लगा के सबूड कर इसका end result देखिया end result ये है पाकी तो जो है वो आप सभी जानते हैं आप जान के हैरान हो जाएंगे 71 वार तक जम्मो rest of India से train के साथ connected ही नहीं था तिल 1971 वार तक 65 गी वार जो ही नहीं था 71 गी वार थी नहीं था अब क्या हुआ जब आर्मी को अपना arms amunitions लाना पड़ा ट्रक में उठा के resources crunch हुई पता लगा हमारे drop है क्या है छम में हमने मार खाई टैंक लेड़ पहुंचे यह हुआ वह हुआ उनिस सो बहत्तर में जा गया हमारी ट्रेंट इस्टैबलिश हुई ट्रेंट लिंक तोबारा 1972 में तुवारा आपका डैज हुआ है पाई ट्रेंट यह है यह है रांगी होती है कि हम लोग कहते ही इतने इतने विजनरी लोग थे फाइव यूर ब्लैन बने यह बना वो बना जब्मों के साथ आप लोगों ने क्या कि जो जम्मों आपके साथ खड़ा रहा तुथ हैंड नेल बलिधान दिये शामा परसाद मुकरजी आए यह आए वो जम्मों से बिलांग करते थे क्या है नहीं एक इंटरस्ट था यह हो क्या रहा है अलग जंडा अलग प्राइमिनिस्टर अलग कांस्यूशन यह क्या होने जा रहा है यह एक रिपॉब्लिक बना रहे है इसलम इन अदर रिपॉब्लिक बनाया जाए और उस उन गलतियों की सजा हम आज भी भूगत रहें आज भी भूगत रहें और थोड़ा में ले के जाता हूँ कि बन गई स्टेट बन गी सब कुछ हो गया समय का ध्यान रखते हुए सर थोड़ा सा मैं यहां से जहीं पर यहीं पर यहीं पर इसी जगह पर कंप्लूर्ट करूगा जिए जम्मो मेडिकल कॉलेज इस नाम से जानते हो वह एमस नहीं था वह शेर किश्मीर इंस्ट्ट आप मेडिकल साइंसे बना नाम चेंज कर दिया यह एट वाज एस्टेबलिश इन किश्मीर जम्मू वाला एमस आज तक इस्टेबलिश नहीं हो पाया जिसको आप रिजनल इंजिनिंग कॉलेज से नगर बोलते तो किश्मीर जो भी बात होती है हम किश्मीर के अभी पटिशेप पर करते हैं आज भी वह चीज़ कॉंटीनू है कंसेंसस पे अगर हम आज होगी तो कुछ आगे बात बनेगा लेकिन डॉममेसाइल की वज़ा से अब वह भी बात आके अटवी जाएगी जितने बाहर के आदमी आपका स्किट यह जो लेंगे आप डॉममेसाइल सेटिकर लेंगे मैं आपको गरंटी देता हूं कितने जम्मू वाले आज तक किश्मी करते हैं उसको इंप्लिमेंट करते हैं लेकिन उन चीजों की कॉंसीक्वेंस हमें दस साल बाद 20 साल बाद या नेक्स जनरेशन को भोग देंगे तो रिक्वेस्ट यही है कि जो भी हमारा थिंग टैंक है प्लीज थोड़ा सा कंसिड्रेट हो नेशनलिस को आप करेंगे हम आ हैं आने वाले 20 साल 25 साल 30 साल में आपका यह डेमोग्राफिक चेंज भी हो चुका होगा एंड वी विल लूज देंड के ओन डेमोग्राफिक फ्रंट पॉपलेशन हंडर परसेंट वसलों है रैडिकलाइजेशन हो चुकी होगी बहुत देर हो चुकी होगी आप कुछ नहीं नहीं करता हूं कि इसी जए साथ मैं कंगलूड करता हूं धन्यवाद धन्यवाद राजन गांधी जी आप मेरे आवाज से अनुमान कर सकते हैं कि कि कितनी डिस्टर्बिंग फेक्ट्स जो हमने सुने हैं उसका कैसा प्रभाव मैंने भी अनुभव किया है कुछ तत्यों से यह तो मैं परिचित था लेकिन यह ग्राउंड रियालिटी जो है और यह डेमोग्राफिक चेंजिस वाली बात भी बहुत हद तक सच होती नजर आ रही है और यह समस्या केवल यहां जम्मू कश्मीर की ही नहीं है डेमोग्राफिक की केरल में भी उसी तरह से उभर कर आ रह कम और संगशेप में हमें यह सारी बातें बताई है अभी तो और चब हम इसको गहरे से देखने लगेंगे तो और कितना कुछ निकलेगा अभी तो हमें पता ही नहीं है ब्लेम तो अक्सर हम राजा हरी सिंग को कर देते हैं लेकिन जो उसके पीछे पॉलिटिक्स चला है उस उसमें किस तरह से किसको जो है वो किस रूप में प्रस्तुत कर दिया जाता है यह हम लोग हमारी लड़ाईयां तो इनी चीजों में लग जाती है कि हर बार वो एक निया शब्द ढूंड के ले आते हैं और फिर हम लोग जो है उसको गलत सही या उसके प्रतिपक्ष में करना चाहिए और फिर उसके बाद जो है आगे होना आगे चल सकते हैं अन्यता हम उनके लाई होए नरेटिव को ही फॉलो करते रहेंगे उनके साथ बढ़ते रहेंगे और उससे कुछ बहुत जादा हासिल नहीं होगा हलांकि बहुत कुछ बदला है लेकिन अभी बहुत कु को सामने लाने की जरौद है रहें इनी शब्दों के साथ मैं आपका धन्यवाद करता हूं आभार्वेद करता हूं कि आपने हमारी द्रिष्टी को और घ्यान को विख्सित किया है हमारी सोच और समझ को तथ्य। बनाया है उसके लिए मैं आपके प्रति आपना आभार वेक्ट करता हूं और ज्यादा समयना लेते हुए अब मैं आमंत्रिक करना हूं सुष्री रम्मी निरंजन देसाई जी को जिनके विशे में मैंने कहा था कि जिनका ज्यान और जिनका अनुभव दोनों का बड़ा एक है संयोजन है और मुझे लगता है कि उससे हमें बहुत कुछ ऐसा देखने को और सुनने को मिड़ेगा जो हमारे लिए बहुत लाबकारी और हितकारी होगा तो मैं समयना लेते हुए मैं उनको अहमंत्रिक कर रहा हूं कि वह अपना वक्त बें हमारे साथ आरम करें और उससे पहले कि जिन लोगों को थोड़ी सी उत्सुपता है ये लिंक के लिए प्रिपया थोड़ा धैरे रखें ज्यान के लिए आप इस चर्चा में आए हैं आप लोगों को हम निश्चित रूप से लिंक देंगे लेकिन अंतियों वक्ता के बार जी मैं प्लीज करिए आपको देख बीजिए आपको खेंड झाल गजा इस अथिताए शुट जी नाप जाले लिए रखें लुट पूलेश्ट पर इस वेबना टूले जाव्टरि टूब है लिए खिए रश्यों के लिए ये लुट्ट चारिए लिए बश्टी ये ये पूंट लेगों प्लीए लुट् यह जो मेरा तौक है इच फिर इन गोट हिवाथ एंगिछ पूर्थ दिख विख फोवाद फूड देन अब फिर्टी अगलिए करेंगें और प्रेंड वेडिश अबीड आप पूर्वर टॉ टॉट बेडिए अवड पूर्ट दॉट पूर्ट दॉट पूर्ट पूर्ट तो झालोज उन्वाली इूट्टूटियो और वार्वी तेट लियू उधिया उन्हारश्टियों कोरा अचरेविक विर्टू शसीन विर्टूट्र वार्ट इंट उट इस जिक फ्यूर प्रिफिक इन्स, विर्टूंसे ज़िए इबस्टूटू और, इड़ ए्ष्टूनिध वि practicing society, not able to discuss the vibrant culture and religion of Jammu and Kashmir that was preserved for eons by our Hindu brothers and sisters in the state, but to discuss how systematically justice and human rights has been supported and denied to our Hindu brothers and sisters. and when the time came to intervene by which I mean when the time came to abrogate article 370, 35a and when the time came to correct all the wrongs the world cried foul अगर आपने इंडियन मेडिया देखी अगर आपने वेस्टन मेडिया देखी सबने कहा कि अरे ये गव्मेंट इनी राडिकल है इनी पासिस्त है आपने आपने जमू और कश्मी का सब्स्टन सब्टिया anyway to begin with let me say that the topic of the webinar today is Jammu and Kashmir and Breaking the Subversive Web a theme that has formed the basis of the recently released book by Dr. Mahesh Khol by the same name and it's published by Shubhi Publications जिनके ओमर है संजे जी कि वो जो पुमकुचिन की एगान फिव फूपुश्ट पी अभी एने से बाइट ओ्यू को फिण वो तो अगान इचे विप्री नाय है विए विप्रीटेन की कि अढू स्टेश का इंशे लिट जार्थ रहित विए प्रू के लिए क्वेश्ट अड् the first line of the book in the acknowledgement section states very interesting line to tell the truth is a challenge but to tell the truth about subversion is a battle and uh you know opening line is book it rings very true to me because uh to change the narrative to talk about uh to talk about the actual on-ground reality um it is not easy it is very very difficult and you know the indian society has made it even more so difficult with its lopsided view of uh uh narrative pleasing hair to the western world anyhow um you know uh while trying to you know while we try to uncover all these uh premeditated confusions the lies the fraudulent nomenclature and the politics involved in studying the reality on ground uh the problem is that uh the majority in this country and not only here anywhere in the world but uh the sanatani is in india that when we talk about subversion of rights when we talk about human rights the lens that we use to see it can only be from the minority perspective and this has been exactly the case in jammu and kashmir it has also been the case in the northeast where i have spent majority of my time and i have done a lot of research work but um you know jammu and kashmir we are talking about that today so i will stick to that um the problem is because the oppression why why with the muslim community name why so we cannot look at it from a point of view of subversion this is the narrative many get you but this is how people think for example islamophobia is such a commonly used word now sub baathe karthe is something that everybody likes to hide but uh to clarify i'd like to say i don't see myself as a pure academic i see myself as a seeker a seeker of absolute truth so my research is based on field work uh it's not based on what i read it's not based on what i see in the media to me all that i read all that i see in the media is second hand information it's second hand analysis so whatever i've written has been based on years of the work living amongst locals my interviews and uh pretty much first hand resources and it is through this field work that i stumbled upon what the actual situation is in jammu and kashmir uh one has always known about the terror of the state that the terror that the state has seen um one has known about uh the uh you know the treatment needed out to kashmirin hindoos a very horrific genocide but like many people in this country i had not been able to understand the deception of the word special jammu and kashmir has a special status is special as a young person you know as a young person you know his state is if the state is so special other is the special status is special then why are they so unhappy why is there so much of injustice why is there so much of honor why is there so much of trauma what is this word special and what is this word hiding is there something is there something that is being hidden behind the word special but one would be forced to think otherwise you know it creates a uh you know it creates a aura of confusion because uh jitna shorja raba and i read i keep a track of a lot of western media as well and the western media seems to have a very deep interest in uh indian politics you know and uh jitta minne shorja raba dekha about uh you know your special status jammu and kashmir ka strip kari gaya you know uh bad galat here radical government hey you know koi sochi the special status is a medal that has been given to the state and uh you know this was very apparent uh when we abbreviated 370 and 35a all i heard was people complaining and upset and uh you know a layman would think that the special status offered to the citizens of jammu and kashmir was something extra something more than the rest of the country but uh a decade ago i went to jammu to study and i made a documentary on a peculiar situation of the west pakistan refugees uh which i soon realized was just a vineyard it was just uh you know uh you scratch the surface and you can see the truth there was violation of rights exploitation of people and resources rampant corruption and it was all justified under uh decades you know of uh telling us that this is under the special status people indians especially are very naive they're simple and just say ashitosh ji nai kaha ki you know uh um up the problems we don't want to go in deeper we don't want to see deeper we don't want to see uh especially as people who uh are not from jammu and kashmir of course citizens of jammu and kashmir would understand the situation so much better than us you know but uh people from outside we don't care you know and uh uh you know uh all of uh india you know that's why i thought jammu and kashmir was uh enjoying something special but the truth is that the special status was a dice and it was put in there to subvert the truth using article 370 and 35a and uh this was also used to change the demography of the state and i have seen this happen in uh the northeast as well so for me this was uh very surprising that in our sub border areas um this is what is happening uh the article allowed the state government to decide who was a permanent citizen of the state and who wasn't and it was only through this permanent resident certificates that they would issue that you could enjoy basic privileges and basic privileges money by you know right to buy a mobile property right to apply for merit-based scholarships right to vote in assembly elections local body elections right to marry a person of your choice though this right was not applicable to women of the state um and therefore these privileges were not as benign as they looked um the word special status privileges just it just covered the limitations and the drawbacks attached to them and the human rights violations that were happening behind these words and as today we have a time limit and rightly so i will limit my discussion to how these permanent resident certificates affected women and with the example of west pakistan refugees in the palmi case and how systematically these articles in the state violated their basic human rights you see half the population of jamu and kishmir was directly impacted by 35a since um the permanent resident rules uh took away a woman's right to choose her life partner article 35a institutionalized uh this if a prc holding woman married a non-prc holder her family would not get any privileges which basically meant that either she would have to live like a second-class citizen in the state or had to move out and it was a stark case of legally sanctioned gender equality and uh uh you know and this was an assurance that uh no demographic uh change takes place however this law did not apply but uh the most significant drawback was because these laws could not be automatically extended to jammu and kishmir are central laws deprive of the benefits of many essential legislation such as anti-rate law the status of women in India has been of huge debate and criticism in India and abroad. As we have said in the media, thewe media, are held in our city and take talks in society about AmerVI. के बारे में, महिलाओ की सुरक्षा के बारे में, महिलाओ की शक्तिकरन के बारे में, जितनी भी बाते होती हैं, वो Hindu religious, religious भी नहीं हिंदु social evils से related होती हैं, जैसे साथी, female infant side, child marriages, these constantly have been associated to, given a religious undertone, and associated to Sanatandhar. मगर ये same media, ये same लोग, Jammu in Kashmir की महिला हैं, उनका जो gender inequality हो रहा है, उनके बारे में, उनके कभी बातो बात की हैं, ना तो अभी बात कर रहें, ना तो पहले बात की हैं, बहुत western media ने, बहुत Indian media ने, बहुत crimes against women के बारे में बात किया हैं, बिली में, उत्तरक्रदेश में, मग ते अपर जमो इन Kashmir में जाहिए, इंस्टूशनलाइ़ हो चुका है, जहां इस इपार्ट अपर्ट ओफ ए लीगल बात कहां इसको क्या बोल सकते हैं? जिनों काल इसको विख याद प्रिफिरल जोर्नलिजम इस्मार्ड विख गर्जिदिक्ट is स्टूड हैं गर्ट Hello. Yeah, continue, continue. Someone disturbs you. Achcha. तुम्हे चहह रहा ह मैं तो परिफिर्ल जर्न जर्नलिजम है, you know, it's created a bigoted narrative, जियसे आप ने कहा, Ashutra Chooji ने कहा, यह जो narrative है, या वन साइड है, यह जो भी हमारे देश में जो जो नाशनलिस्टिक आपूस्टियर है, तो नेन निरत नेटिब इस थेड़ा इस बढ़ रहा है। इस प्र जाधिए प्रपागेट इप्रेड प्रफ लिए पर इंडियन में वेंग बलॉंग प्रफ दो एलिजिस मिनौरती इस बडूरिटीज इंडियू कि अध लिजिस नहींगे जागाओ इस थीञ वर्फ इस नही और जितने हमारे लिडरल अनलेस्स हैं, उनने भी थू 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 पढ़ते हैं, सब चीज नोट करते हैं, हर चोटी चीज पर अवाज उठाते हैं, मगर I have never seen an article on this, you know, but anyway, things are no different, you know, today as well, and and, you know, I'd like to come to the point which is non, apart from women, non-Muslim backward communities, Jammu and Kashmir में, how they have had to suffer, you know, while I was making this documentary, actually, you know, West Pakistan refugees का केस हैं, Jammu and Kashmir में, I say, what case is North Kismir, because North Kismir also has states that are protected, again, they are special states, जिसमें, जितने हमारे पंगलादेश से refugees आये थे, and especially Hindu refugees, don't have any rights, so, जिब मैंने West Pakistan refugees के बारे में सुना, I thought it is very important for me to go and meet them, and मैंने काल्कुलेट कि जो आइविटनेस थे, पार्टुशन के, you know, you know, it is, they must be of a certain age, so, it's very important to get their point of view, और ये दोकुमेंटरी को, I named it, आजाद देश के गुनाम हो, because, जो मैंने इनके बारे में सुना था, जो मैंने इनके बारे में देखा था, I, they were no better than slaves in this country. West Pakistan refugees की जो स्टोरी है, is particularly, you know, terrifying, because you don't realize that this can happen in our country. 1947 may during the partition of India, refugees from Pakistan migrated to various parts of India, but unfortunately West Pakistan refugees mostly Cialport City or village, you know, Jammu Pass पगता था, and they were thinking, कि हम कहाँ जाएं? So, उस टाएं पे, Prime Minister थे, Sheikh Abdullah, जिनने कहा कि नहीं, उन्हें अशौर किया कि नहीं आप जमू में आके रही है, and we will give the full citizen privileges. अगर this promise was not honored, and, you know, it's important for me to say this here, कि जो कि इनको प्रॉमिस कर रहे थे, तब side-by-side, वो Uighur Muslim families, विगर Muslims आप में सुनाओ, एक मुझे मुझे बने से हैं, मुझे मुझे मुपे मुझें को इनको सिटिजनई सिजिप बान करने में, he had no problem, अगर वेस्त पॉस्तान रफ्यूजिस थे, he never fulfilled his promise. So, when I went there, I decided that I made a documentary, how this does visualize the young people that affect the youth, is far more than reading, because they don't read much anymore. So, when I went for my documentary, I met the elders of the community, who, you know, eyewitnesses, theyWitnesses, and they were already 85-90 years old by the time I went. And Numbi na se ka ka, you know, we could have chosen to go to any other state. Jaise indusre refugees gai Pakistan me, hum bhi ja sekti kai. Mager, we chose to come to Jumbo because of the promises that was made to us by the government. But ab 72 years after the partition, we are still living like slaves because humaya pas PRC me he. उना थे फोत कर नहीं कर सकते हैं, ना तो हम पोत कर सकते हैं, ना तो नहीं को भूझांध प्रिक हालती हिए। नहीं को जोब होतay है।नि हुँ नहीं को सीज़ मांुता है। without any benefits that was given to every other refugee that came into this country. About 20,000 families and about 1 lakh members, which means they are aadhyay group of women. The state was responsible for not giving them basic human rights. And like I said, they could not avail state scholarships, they could not vote in a century in a school for jayat elections. And West Pakistan refugee women and children were in the worst condition. Nobody had finished primary school, there was no access to higher education, they were completely hopeless in such a setting. Daily income wage jobs, you know, sanitation, women's health, women's upliftment, but they did not have access to any of that. And not just one generation, three generations. And you understand that this emotional impact came about. Complete lack of confidence, complete lack of hope. And this was a part of the legal and administrative framework. That, and you know, most of them are Dalits, and these people are in North India or in South India, this is a big problem. But because it was in Jammu and Kashmir, because Jammu and Kashmir had been, you know, protected by these so-called privileges and the special status, I would like to give an example of a very brave girl, who comes from a Dalit community, a Blackwood community, called Radhika Gill. And a lot of you must not have, because when I heard of her for the first time, I heard of the Walmikhi community for the first time. Radhika Gill is a very talented and brave Walmikhi community. She was also a victim, and so was her community, of this legal and administrative discrimination. Top ranking athlete, right? Sub tests, unke father paisa, bacha bacha ke, unko, apne exams ke le jateate. Sub tests, unke father paisa, bacha ke, unko apne exams ke le jateate. Because he was a safai karmachari. And, unko exam ke le jaya. But, jabu waha paunchi, and she passed this exam, they told her that, aapke paas do permanent resident certificate hi nahi. Agar aapke paas permanent resident certificate nahi hai, you cannot get this job. Magar, there was something even worse that was a part of, you know, their fate, which was, that article 35a had such an insidious provision, that, jabu walmikis lai gahe the, they had come from, they had been brought in to the state in 1957. Because, Jammu ki state, swippers union, the safai karmachari union, the south, you know, there was a problem, and there was a very long-standing strike. So, to fulfill that gap of safai karmachari, these walmikis were brought into Punjab. He je punjab se lai gahe the, again, same promises, promises in Kupati kandai, you know, we'll give you a state citizenship, we'll give you privileges. Magar, this was a lie. Because, in aesa provision dala, ki, they could never change their job from a sanitation worker to any other profession. This was a provision in article 35a. You know, 272 super families were brought in from, you know, Punjab and moved to Jammu, with an assurance that they will be made permanent resident. But, aesa diabolical clause in Logan e Dala, that he, again, three generations in Mhulmik Thakantar. Three generations lived under, under this provision, that no matter how talented they were, no matter how talented they were, Radhika Gil, or how talented they were, you know, in their educational, you know, vision, they were successful in their educational, you know, but they were still in a safe karamachari state member. And, clearly, a decision taken by these families in Kupati had bound them to slavery. Slavery of sanitation workers. In this day and age, in the 21st century, the state decides what you can or you cannot be. It is absolutely shocking. But, you know, I considered this a legacy of modern-based slaves. Of course, I'd like to conclude by saying that today, with the abrogation of article 370 and the introduction of domicile certificate, all these refugees can eventually get some relief. But, it's too little too late. You know, there are a lot of other problems that have set in. But, having said that, at least they have some control over their future. You know, even though two generations have been lost to this legal and administrative jihad, and still as recently as yesterday, there was an objection from the QDP and the NCP when some of the first domicile certificates were issued, you know, they objected. They said that this government is trying to change the demography of the state. Whereas, you know, it is completely opposite. Whereas, it was them who tried to change the demography of the state. You know, this false narrative is still alive and has enough takers. You know, it will be repeated in Western media. It will be repeated in English media. And, one can only be grateful. I'm very grateful and I'm very thank you for listening to me and for making me a part of this webinar. Thank you. Thank you so much, ma'am. Thank you so much. Bahad, enlightening and really thrilling experience listening to you. एक जो बात मुझे मैं आपके आखरी बात से शुरू करना चाहूंगा ये बात कि ये जो narrative मीडिया में नहीं आया और social scientist ने भी जो इसके बारे में बात नहीं की वो इस लिए नहीं की क्योंकि वो दलित ब्राह्मन के context में इस चीज़ को fit नहीं कर पाए. इसलिए ये कभी भी मीडिया में नहीं आया. अगर ये इस तरह का narrative ये उनके उसमें पर हो जाता है कि ये दलित वर्सिस ब्राह्मन है तो रेस्ट आफ इंडिया के इसलिए वहां की भी बात हो सकती थी. वो मुश्किल नहीं था. लेकिन क्योंकि ये Muslim-dominant area था और वो उसको narrative नहीं नहीं कर पाए ये एक बहुत बड़ा कारण रहा है. और बाकि जो आपने ये बातें बताएं हैं बाकि जैसा मैं सोच रहा था और जैसा मैंने आपका profile देखा था कि आपका experience और आप जिसकर आपकी education है दोनों को बहुत बहुत सब्सक्रा तालमिल देखने को मिला है. I am really grateful to you for enhancing our perception and our understanding about the whole issue. I am really grateful to you. And before I invite Major General A.K. Shoury to present a vote of thanks, I will like some comments or some questions from the speakers. So, anyone can ask anything. आप अपने का unmute करके, give your name and then you can ask. अगर कोई है, because we are running out of time. जी, जी, प्लीज प्लीज सर पूछने की जरूरत नहीं है. प्रज़ तो आपको भी धन्यवाज और तीनों speakers को. ये तो सर्क मेरा request है कि तीनों का आप अलग अलग तरवाईगीगा. सब्सक्राइब जहां पावन नहीं नहीं हो. बहुत ही है, well research, well informative, well analytical इनके presentation है. एक दो प्रशन है मेरे जुरूर. जी, सर. पहले तो कॉल साब से, मेरे को लगा कि कहीं हम शेक अब दुल्ला का जो भूमी का है, उसको सही प्रकेश्य में नहीं देख पा रहे हैं. दूसरा है महराजा हरी सिंग का भी, क्योंकि जहां तक मैंने पढ़ाया है, कि 1947 तक शेक अगुल्तला पूरी तरह के भारत में विल्या के पक्षमे थे, दूसरी महराजा हरी सिंग 15 अगस तक कर अब क्यावर डोल थे, क्योंकि वो अपनी शाष्य के दस्ता को बनाए रखना चाहते थे, उनकी वो जो महत्वा कांक्षा थी, उसके कारण भी समस्चात पुपन ही, दूसरा एक और मैं जो आपने जब आहिंस्वार मेरे एक छोटी सिपनी है, जुरभाद की इस देश का, कि हमने आहिंस्वा पर्म धर्म तो पढ़्डिया, कि उससे अगली लें पर्म और रक्षिता रक्षिता, भगवत गीता का यदि हम अग्जन करें, तो यही कातल की हम धर्म जुत की लिए लड़ें, लेकिन उसको हमने बुलाया है, तीसरा सर्व मेरा एक प्रशन था दांदीजी से, आले कि मैं कि उस बास बहुत सहमतों, इसका समाधानी डेमोग् सब्सक्राफिक सैटलमेंट में है, लेकिन मुझे लगता है कहीं ना कहीं, हमने उनकी बावी सहमतों से कह रहा हूं, कि हमने इस सारी समस्य को हिंदू मुस्मियों के उपर रिक्षिं में देखा, इसके उपर भी हम थोड़ा प्रकाश डालें कि यह जो इंबैंस था, इसको ह में नहीं रख्ता है, और तीसरा मेंडम से कोभी मैं पूरा नहीं सुन पाया, उमने एक शवद बोला था, हिंदू फोबिया, तो मैं चाहूंगा कि उसके ऊपर तोड़ा सा प्रकाश डालें तो मैं कोई बार कर सकूंगा, इन्ही शवदों साथ मैं समा को देखे अपने इस हमेरी आवाज आ रही है सर, जी जी बिलकुल आ रही है, जो ये प्रोफेसर साब ने प्रेशन पूछा, काफी मूलबूत प्रेशन है, काफी लोग पूछते, अच्छा कि उन्हें उठाया, जैसे कहा जाता है कि शेख अबदुल्ला बारत के पक्ष में थे, और महराजा हरी सिंग डिली-डैली कर रहे थे, ये प्रोफेगंडा जो फैलाया गया, जो हमारे पास आर्काइवल मेटीरियल है, और उसके साथ साथ आर्सी काख पेपर्स, पंडित राम चंदर काख, जो महराजा के प्राइम मिनिस्टर थे, मेरे पास एक प्राइमरी सोर्स लगा, जो महर रादा राजन से बाद में उन्होंने किताब भी इस पर लिखी कुछ साल पहले, डैलेमा आफ एसेशन करके, और पहली बार पक्ष सामने आया, ये मेरे मन में भी प्रशने थे, कि जिसको सैकुलर बताया गया और ये, जम्मू कश्मीर में जो एक पैटर्न रहा, राजन जी कि जम्मू कश्मीर में जो लडाई है, it is a communal problem, ये साहस हमें करना होगा, जब तक हमें साहस नहीं करेंगे, सब वर्शन होता रहेगा, हिंदू डिस्प्लेस होता रहेगा, बारत तूटता रहेगा, दूसरी बात, और ये, कि आर सी काग पेपर्स कहते हैं, कि एसेशन से पहल ने, इकबाल was the fountain head of Pakistan movement, Islamic homeland, और पंजाब में आरहर्ज थे, और एहमधिया थे, इन्होंने मिलके जथे मनाने शुरू किये पंजाब में, पंजाब से राजन जी ने गाल लिंक यहीं से था, वहां से सब कुछ शुरू हुआ, ये intrusions करते थे, कश्मीर में रीडिंग रूम प ये कहना गल्थ होगा कि वह विलाई के पक्ष में थे, शेख अबदुल्ला एक सबवर्स्य एजंडा चला रहे थे, बर्जोर दलाल रिपोर्ट 1931 की, इसमें सारी टेस्टिमोनीज है, वह हमारी नहीं बनाई हूँ, उसमें सारी टेस्टिमोनीज है, शेख ने सबवर्स्य और कैसे चलाया, और शेख के पीछे, अब इकबाल साब का क्या हात रहा, और इकबाल ही बानी थे, और जिसको बाद में जिन्ना ने आगे चलाया, वह एड़ोकेट की तरह काम किया, और दूसरी बात, यह जो कहा जाता है कश्मीर में, यह नया कश्मीर जिसको ये बात कहते हैं, वो सारा सबवर्स वेजिंडा था, यह रिशियन मैनिफेस्टो था, जिसको फरडा बेदी, पता नहीं आपने पूना है, और बीटियस बेदी, जो कबीर बेदी बहुत अच्छे एक्टर माने गए बारती फिल्म उद्योग के, उनके माता पिता ने इसको ट्रांसलेट करके, यहां फिट किया, देव विर्स वर्सिव प्लांट्स और लेफ्ट मूवमेंट जिसमें अधिकारी भी थे, यह सारा चलता गए, शेक वस कौप्टेड, तब भी इसलामिस और लेफ्टिस में गटजोड जो आप देख रहे हो, यह वहीं हैं जो पूरे बारत में देख हम क्याते हैं कि लेफ्टिस्ट और इसलामिस का जो साथ में गटजोड है, वहीं है जो अधिकारी डॉक्ट्रिन था जिसे पाकिस्तान मूवमेंट को सपोर्ट किया, उसी ने जम्मो कश्मीर में कमिनल मूवमेंट को सपोर्ट किया, और शेक साहब वस पार्ट अफ उट इंग्रेजों के साथ, पहले 1844 में जो महराजा के साथ बाद में उसे पहले सिखों के साथ हुई, उसके बाद ये हुई, और पहली स्टेट है, जहां पर पूरे फुल फ्लेज राइट से नौर्दन फ्रंटिर पर आपके महराजा के, और तिबबत is also part of Jammu and Kashmir, Jammu and Kashmir प्र काक में लिखा, लोग नहीं बताते हैं, वो दूसरी बात है, और R.C. काक जिसको एक विलन बनाया गया, जितनी देर R.C. काक एडमिनिस्ट्रेशन में थे, शेख अब्दुलाव उसको इसलिए हटाया गया, माउंट बैटन का रोल, मेसर्वी का रोल, ओकन लेक का रोल, इन मेलाइन करने के लिए, उसके पेपर सापकड़े, पढ़िये, वो कहते हैं, जम्मू कश्मीर तभी बचेगा, जब यहां पर हिंदू ट्रेडिशन्स बिल्कुल ठीक रहेंगे, पैन इंडियन सिविलाजेशन का फ्लो होगा, हमारे को, we have been worshiping false gods, we have to go to back to the page, और इस तरह से जैसे प्रोफेसर साब ने कहा, शेक अब्दुला वस पार्ट अब दे मुस्लिम मूव्मेंट, क्यूं? क्यूंकि जो कश्मीर में कश्मीरियत की बात होती है, कश्मीरियत है जो सोचोलाजिकल, एंथ्रोपॉलाजिकल, हिस्टोरिकल बेसिस, ये भी एक विडम बना है, बलर राजपूरी हैं, जोनों ये टर्म कोईन की कश्मीरियत, शेक की आटोनॉमी को परप्वेट करने के लिए, इस कश्मीरियत is nothing, it's कैश्मीरियत, C-A-S-H-M-I-R-I-Y-A-T, it is a Muslim, it's normal to subjugate this, तो ये इस चीज को दियान में रखना होगा, ये सबवर्सिव एजंडा था, मुस उसमें सारा डॉकुमेंटर है, कश्मीर का गुल्मर कंस्परिशी केस देखिए, तो ये सारा शेक वस ये गल्त मित फैलाई गई, कि शेक और जब एसेशन हुआ, शेक तो जेल में थे, ये द्वारिकानाथ काच्रू और शंकरलाल कोल, जो स्ट्रेट ये परजा गई इसमें अगराइब इसमें बहुत सरी अभी समस्याइं हैं, और मुझे लगता है कि इसको हम आउन रिकॉर्ड लाने का प्रयास करेंगे, अगर इदि किसी और का कोई सवाल है, तो हैं उसके बाद में तो हम इसको समाप्त करेंगे, फूहन करेंगे, को टिपनी यदि किसी की हो, तो अधर्वाइस आई विल इद्वाइट मेंजर जर्नल अमिल शोरी, ठीक है सर, क्योंकि टाइम भी हो रहा है, तो सर, मैं अपनी बात भी रखाना चाहता हूं, और एक जो गांदी जी ने इतियास्पूर्ण सारी बाते बताई, उन में थोड़ा सा जो मैंने पढ़ा, वो बत करना चाहता हूं कि 1816 तक के पूरा जमू कस्वीर शिक समराजय था, लेकिन 1842 में शिखों ने तिबत जीत लिया, 1843 में चू सूल संधी हुई, और 1843 के बाद आंग्रेजों और शिखों के बीच जो युद हुआ, वो शिखों के साथ राजा गुलाब शिंग थी, लेकिन ग अंग्रेजों का साथ दिया और शिखों को अरुआद दिया, ये 1846 की गटना है, इसी के पुरुषकार के रूप में अंग्रेजों ने गुलाब शिंग को कश्मीर का जमू का राजा बनाया, आगे जो बात आती है 1935 के एक्ट की, अंग्रेजों ने सोविज सिंग के डर से वरतमान राजा से गिलगिट अच्छेतर पटे पर लिया था, लेकिन ये बातें गान दीजी से मैं सब कुछ करवाना चाहूंगा, और अंत्तेमें कोल जी की सारी बातें सुनकर मैं इस निशकर्ष पर पहुंचा, कि बाकू और चाचा की दान, वीरता, जिरिया जिली के खे बैठे और गरवालों को बे गरदे बैठे और अमारे शवीदान ने अमारा राष्टर एक द्रमसाला बना दिया, बस सर मुझे इतना ही कहना था, नमस्कार, धन्यवाद, राजन जी बहुत ब्रीफली अगर आप इस बार को रिस्पॉंड करें इसको मैं एक ब्राडर नॉर लेकिन इंडिया के, लेकिन नहीं हुआ, प्रॉलम ये थी, कि 1939 में मुस्लिंग कॉन्फरेंस बन चुकी थी, जिन्दा के इन 1944 तो किश्मी तो पर्सुएड शेक के आप NC को मर्ज कर दो NC, लेकिन शेक को ये चीज पता थी, कि अगर मैं NC को मुस्लिंग कॉन्फरेंस के साथ, इसलिए वो नहीं के, और क्या करते हैं, वो डबल काई गेम खेल रहे हैं, यहां से नहीरू के साथ नेकूशेट कर रहे हैं, जिन्दा के साथ कर रहे हैं, जिसके साथ हैगा होगा तो वह है चला जाओ, लेकिन महराजा आरी सिंग ने फोर सी किया, पकड़ दिया, पकड़ इंडिया हुआ, जिसको किश्मीर कॉंस्पिरेसी कहते हैं, तो पकड़ेगे न, शेक साथ अल्टिमेली पकड़ेगे, तो पकड़ेगे, तो पकड़ेगे, अगेंस इंडिया, अगेंस नेरू, जब उनको टेप सुनाई गई गई, यह लो सुन लो, आपको रिकॉर्दे टे महाराजा की राइविलरी थी नहरू के साथ, उस चीज़ को उसने यूज दिया, महाराजा गई दिया, इस स्टिल पेड़ेगे, जो बैब गना सब्सक्राइब, हम आज भी पे करें, जी, सर, आज तो जी, एक चीज, बस एक छोटी सी इंटर्वेंशन है, यह अभी जो प्र हुआ, माराजा रंजीत सिंह के म्रत्यू के बाद, वहाँ जो पंजाब दर्बार की हालत रही, उस अपने दो भाई भी मारेगे, तो उनके लिए काफी मुश्किल था, वहाँ पे, उन्होंने कहा कि यह जो स्टेट है, इसको कैसे बचाया जाए, और ही है टो डिसाइड, औ जो चोटी ठीटी नहीं है, नौर्डरन फ्रंटियर सिक्यूर करने की है, अगर उस पर बाकी जगह पर जहां भी लैप्स और पैरमाउंट सी हुआ, वहाँ पर आप देखेंगे, इस टेट्स फ्रजाइल हो के तूड़ गे, लेकिन अंग्रेजों ने वह गलती उस टाइम की उस गलती को सीधा करने के लिए कि हमने फ्रंटियर्स को दे दिया महराजा को, आप तो हम यह ले नहीं सकते, क्यूंकि इट वस बेसिक्ली विंड़ इंट इंट एंट अल एरियास, कैसे ले ले ले, यह वहीं लड़ाई थी, और लेकिन गुलाब सिंग वस फॉक्स आप अंपायर करके एक किताब है, fall of sick empire जो है, that makes it clear, मेरे सामने नहीं अभी, उसमें यह बड़ा clear है कि अंदर क्या conspiracy थी, frontier उन्होंने बचाया, यह उसको संस्कृताइज किया, यह यहाँ पर हमें देखना पड़ेगा, यह भी एक प्रोपेगेंडा बीच में, यह लगता है कि इ यह जितना larger larger issues है, वो एक बार में हमें समझ में नहीं आ सकते, लेकिन चलिए, बहुत सारी चीजें हमारे सामने open up हुई है, बहुत सारे facts जो है, उनसे हमारा साक्षातकार हुए है, रूबरू हुए है, तो कई सारी चीजें हैं, और webinar का मतलब ही यह होता है, कि जितना आपक करके गर आप जाते हैं, तो वो webinar की सफलता है, तो एक सबाचार आपको देना चाहता हूँ कि आप गिलानी सहाब ने हुर्यत से रिजाइन कर दिया है, शायद हमारे सेमिनार का असर हो गया, चलिए, यह अच्छी बात आपने बीच में बता दिया है, तो अब मैं, आप मैं इन्वाइटिंग में से जर्नल अमिल को शोरी जी, तो प्रेजिद दो वोट ऑफ हैंक्स, सर, नमस्कार अशुतोर जी, क्या मेर अब अब आपने जो है, एंड में जो खबर सुनाई है, वो गिलानी जी ने स्टीफा दे दिया, अभी तो उनकी खुद की अपनी ओवराल स्टीफा देने की उमर आ गई है, अभी कहां से क्या स्टीफा देंगे वो, एन्यों, सबसे पहले तो, I am extremely thankful to Dr. Ashutosh, अशुतोर जी, जो भी जितने वेबिनार आप कंड़क्ट कर रहे हैं, आपने एक चीज नोट की होगी, हर वेबिनार में हम एक रिक्वस्ट आपको अरक्षे दे रहे हैं, कि आप इस टॉपक की उपर अरक्षे वेबिनार करने की जुरूबता, मुझे उम्हील है कि आपकी डाइरी जो है, उसमें आप यह सब नोट कर रहे होंगे और आपकी लिस्ट वो लंबी होती जाएगी, और बाकी पॉइंट्स पर मैं आउंगा, मैंने का थोड़ा सा जरा लोगों को हलका सा हलका कर दूँ, आप अपने यह प्याज के छिलकों की तरह जितना नॉलेज को आप खोलते जा रह टूँ एड जाएगा, अब बाकी टाइएगा, निज श्क्राइगा, अजितना श्क्राइएगा, तो आप अब आप खिल अपने उस्ट्राइगा, यह प्रभूल प्रॉल्म है, यह कुछ तोड़ा सा अगर इस्टा से देटा हूँ, यह एक कुल्चिर्फ रोब्लम, एक सु इस इंवेजिन इस नोट बाइड आर्मी और वाइड प्रेड इस ओर अवर आपक और इस इन फिर गांदी जी ने इतनी अच्छी तरह से एक्स्प्रेंड की है थोड़ा समय कोई जो मेंशन करना चाहता हूं अश्टोष जी सर्व मैं पार टू के तरफ देख रहा था जी जी स सब्सक्राइब करना चाहिए मैं पास की तरफ कम जाता हूं मैं फॉर्वर की तरफ को जाता हूं तो हम आगे कहां जाना है जिस्ट फर दा इन्फरमेशन ऑफ रॉक्टर कॉर्टर कॉर्ड और कश्मीर प्रॉब्लम और मैं कोशिश की है है मैं उन्हें आप अवेर बट टू गो तो फरक्जम्पल गमोग्रिफी की बात किया दॉक्टर गांडी आपने जो है रिहप्लिटेशन का भी वर्लिक यूश्ट है और एक ओवराल रैश्टल थॉट प्रस प्रस प्रॉस और एक कुल्चर को वापस लाने की बात की है मेरा छूब बात वर्लिक आपने का दह oike्या कार्टी यूश्ट हो जाल थे समय्ट ञा गाइस अनल भागे जो है और फेल्य और अबट तो फिर चैनल सब्सक्राइट ऑन में जा चपपे-चपपे से वाकिफ है, मैंने भी उदंपुर Northern Command में दो साल जॉब की है वहां पर, आपको मालूम ही है, कि जेन के में, Command Headquarters, 4 Headquarters, Game Headquarters, Brigade Headquarters, कितने हैं, राजवरी से लेकर, PUNS से लेकर, terrorist infected area से लेकर, कहा नहीं है, Brigade and above, मैं नीचे नहीं जाओंगा, Battalion से नीचे नही Schools also, there are so many other establishments also. Is there any plan of the Government of India to utilize these pockets to bring back the Kashmiris so that they can get a feeling of safety and the security? और बार बार ये स्वाल अपने आपने आटिकल से उठाता है। whether that all the deputy commissioners or the revenue authorities have been given the task to identify the pockets or the number of the families who have migrated, यह हो क्या रहा है, ऐसे में हो क्या रहा है कि जो Article 370 का abrogation है, उसके बाद क्या हुआ, उसके बाद आगे करना क्या है, वो plan कहा है तो people can say, yes, there is a plan. ऐसी पॉनसी प्लैन है जिसके बारे में काश्मीरियों को नहीं मालू कि वो ऐसी कॉंसा secret plan है जिसके बारे में गौर्मन्न दिस्टोस नहीं करना चाहती है? What I am trying to say is that, way forward बाला जो अपका इसमे पोच्छन है, उसके उपर हमें एक अलग से वैबिनर करके, we should come out with the specific proposals which should be submitted. If not submitted, at least that the 150 people who are attending such type of weblers, they will become cautious, if this is the proposal. That proposal will not be 100% right. There might be so many ifs and buts, but at least there should be a proposal. and there are so many Kashmiris prominent personalities, Mr. Paul might be knowing them, they should also be involved so that we move for the way forward. अजिसाई आपने points बहुत रेल्स किये हैं, मैं सिर्फ एक चीज़ उसमें पूट्स नहीं पाया, आपका, when I was listening, I was trying to search also on the YouTube Azraad Desh Ke Gholam, that documentary, but I couldn't get, no, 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 आप बोलिये मत, सुन लेजे पहले, whenever that I was searching, it was showing a movie by Rajesh Karnayan Da Rekha, it was not showing any documentary, so documentary definitely is there in the YouTube or somewhere else, but I could not access it. My point is that, I have no idea your Azraad Desh Ke Gholam from where it starts, where it ends. Wherever it ends, you have to make it part two because the number of Gholam in this Azraad Desh are increasing day by day, day by and they have kept their minds that totally blocked. They need to be shaken up. और जो आशुतोर जी ने बात कही थी सबसे पहले, कि हमारा overall culture, constitution की एक्जाम्पल दी थी, डॉक्टर कॉल साब ने, कि जब constitution को हमने जो है, बारा कंट्री से उठाकर पैचिस में ले लिया, हमने अपनी कल्चर को कहीं छोड़ दिया, there is a need to go back. और वो go back के दिये, यही मैं कहना चाहता हूं कि अजाद देश के गुलाम जो हैं, वो कमनी हुएं, वो बढ़ गए हैं, उन्होंने अपने आपको और ज्यादा गुलाम बना कर रखा हुआ है. एजव ड़िपके अड़ द्यादख के मिंपन आपकिम खाहता हुआ हभा खाहतर रखाहता ही, अरिया अठीज टील्या द्यादविस, as well and many special thanks to Dr. Arshutosh and I request that in future such type of webinars are conducted. All the three speakers they have explained the point very easily but keeping in the positive of time there were so many questions and the issues I am sure that they could not tackle it or handle it for which that another webinar is definitely required and I request I will be happy to contribute also so once again my thanks to all the speakers and all the participants thank you very much thank you thank you so much sir आपने presidential अपने vote of thanks में जो है अपने critical comments भी दे दिए अपनी suggestions भी दी है और धन्यवाद भी सभी का किया है इसके लिए आपका बहुत-बहुत आभार और निश्चित रूप से यह बात यहीं समापते ही होती है मैंने जैसे कि पहले भी कहा कि वेबिनार का मतलब होता है कि और आगे की संभावनाई क्या है यह कोई सिर्फ एक बार उत्तर मिल जाए ऐसा नहीं हो सकता ना तो हमारे प्रस्टन गहरे होते हैं ना हमारे उत्तर गहरे होते हैं यह एक तरीका है एक संस्कार है अपनी बुद्धी का और प्रयांस होता है कि हम अपने विचारों के माध्यम से बुद्धी की अंतिम सीमा को छू लें तो यह उसी की तैयारी है और निश्चित रूप से हम आगई और भी इसी दृष्टी से सेमिनार कुछ एक लेंगे और बलकि इसकी इस वक्त जो मेरे मन मे मेडम सरीता प्लीज दो मिनट के लिए शांती रखें कि कॉंस्टिचूशन और इंडियन कल्चर इसके उपर ज़रूर करना चाहता हूं क्योंकि मुझे लगता है कि कॉंस्टिचूशन जो है वो परियाप्त नहीं है वो भारती भाशाओं में भारती संस्पिति के परिप्र कर दी है जो हमें वह बातिसारी में करूंगा आप लोगों के साथ बहुत जल्दी ही इसके उपर हम चर्चा करेंगे और इसी तरह के और भी सारे इस्यूज हैं अभी आप लोगों ने आज हमारे साथ वैचारी जोगी आपने योगदान दिया है उसके प्रति में बहुत इसके बात इस सभा को हम विसर्जित करें आप लोगों से मैं नहीं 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 आप लोगों से में नहीं नहीं है सर्जिन देम डेना चाहूंद एक तो कल सेमिनार रहे होदी कि वाषा के संबंदों को ले करके है कि जितनी हमें भाशा आती है क्या मैयस में हमारे पास घ्यान है या जितना हमारे बास्ट है इसके उपर टन की चर्चा रहे गी और औरत मैं जो मैं वही है दुख है कि हमारे साथ जो बिट्रेल हो रहा है और जो बिट्रेल हम हिंदों के साथ लिए गया है उसके बारे में बात नहीं करते हैं तकलीफ होती है अंदर से किस तरह से हम हिंदों को ही इस धर्ती के साथ डिस्कनेक्ट कर दिये गया है rootlessness की एक स्थिती जो है आन हंदू फैमिली में देखने को मिलती है उसको डाल दिया है कि तू स्मार्ट बन जा तू ये कर दे तू कुछ करके दिखा दे लेकिन जब उसका सामना इस तरह के चीजों के साथ होता है terrorist attacks के साथ होता है उस सोच के साथ होता है जो किसी एक belief के साथ जुड़ी हुई होती है तो उसके पास ना खड़े होने का स्थान होता है ना उसके पास कोई fallback system होता है तो वो बस बहता चला जाता है और अपना है मजाग सा बनवा करके रह जाता है तो ये बड़ी गंभीर बाते हैं और बहुत larger perspective में सोचने की ज़रूरत है इन सब चीजों के बारे में और अंत में मैं एक बार फिर जो मैंने संस्कृत से वाक्य लिया था उसको दोहरा रहा हूं हलांकि मेरी संस्कृती वही कहती है कि महाजुनो येन गता सपन था लेकिन मुझे आगा कर देती है यही मेरी संस्कृती की जो डाइनेमिक्स है कि महताम प्रग्यापराधाद की बड़े लोगों के जो प्रग्यापराध होते हैं जो intellectual उनने crimes commit किये होते हैं उसकी वज़ा से प्रजा की अधर्म में प्रवित्ती हो जाती है अधर्म में चले जाते हैं और इसके जो संदरे है इस शब्द के संदरे को समझने का प्रयास करें और उसको देखें लागू करके अपने भारत पर अपने constitution पे कितना बड़ा प्रग्यापराध हमने एक सो तीस करोड भारतियों के साथ किया है तो इनी सभी शब्दों के साथ इसी तकलीफ के साथ इसी नई संभावनाओं के साथ मैं आप सभी के प्रती अपना आभार वेक करता हूँ कि आपने मेरा ज्यान मार्क का निर्देशन किया है मेरी द्रिष्टी का विकास किया है उस सभी के लिए मैं आप सभी के प्रती अपना आभार वेक करता हूँ और फिर कल मिलते हैं कल साड़े कि दस वजवे और देखते हैं कि हमारी भाषा और हमारे ज्यान के आपस के समद्ध कितने मझबूत हैं और कितने स्शत हैं सब्चचोदों के साथ आप सभी लोगत चोड़ सकते हैं आप सकते हैं थैंक यू एविवन थैंक यू सो मच है थैंक यू सर थैंक यू सो मच थैंक यू डॉक्त राजन गांधी जी अमिर शोरी जी धन्यवाद आपका और बाकिस जुड़े हुए लोगों के प्रति में अबार्वाद करता हूं यदि किसी ने अपना रिजिश्ट्रेशन नहीं भर आप प्लीज वीडियो लिंक डाला हुआ है उसको आप भर दीजे जनल साथ ये मैडम ने अपना वीडियो के लिंक डाल दिया है यूट्यूब का चैट बॉक्स में आप देख सकते हैं उसे कि अधा बोलना चाहेंगे प्लीज नॉट्श. अधर आप देख सब्सक्राइब मेरा धन्यवाद करें थेक कैना क्यों की यह थे भिश्चि आपके साथ सीधे जुड़ा हुआ है था है इस अट्वेश्चि ओर ग्यान थी कह सर थेंग एस सो मच कल इस बीटिइग ना so I will close it down thank you